हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। तो चलो मार्च की REVISION SERIES को आज कोशिश करते हैं खत्म हो जाए आज ये, राइट, आखिरी ये सेशन हो मार्च 2020 की REVISION SERIES का। और फिर इसके बाद जैसे ही ये REVISION SERIES खत्म होगी, मतलब ये वाला आज का चैप्टर में अगर मार्च खत्म हो जाता है तो एक कंपाइलेशन मैं आपको दे दूंगा जिसमें पूरा मार्च का जो है वो एक सिंगल वीडियो में पूरा आपको REVISION जो है वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बट देखो एक छोटी सी प्रॉब्लम ये हो गई है, पहली वाली REVISION की फाइल जो है वो करप्ट हो गई है, अब वो पहली वाली तो नहीं मिल पाएगी, उसके बाद के REVISION की फाइल मिल जाएगी, मतलब कि 30-40 मिनट का जो सेशन था पहला वाला वो नहीं मिल पाएगा। बाकी इसकी पीडीएफ आप लोग के पास है ही, मैगजीन्स वगैरह जिन लोगों ने ली है उनके पास है ही। अब चलो मैं स्टार्ट करता हूँ, समय ना वेस्ट करते हुए। 81 बॉन्ड्स की बात करेंगे, 81 बॉन्ड्स। और जब भी यस बैंक का नाम आता है और उससे रिलेटेड कोई न्यूज़ आती है पहले ही आपके दिमाग में आना चाहिए, क्योंकि यस बैंक एनपीए हो गया था, आपको पता होगा, इस बहुत बुरी हालत हो गई थी। तो इस बैंक के अंदर 81 बॉन्ड होल्डर्स जो थे उन्होंने 10,800 करोड़ रुपए जो है वो इन्वेस्ट किया था। और आरबीआई ने कहा था, आरबीआई का जो रीस्ट्रक्चरिंग का प्लान है उन्होंने प्रपोज किया कि ये जितना जो पैसा है वो ड्यूज जो है वो क्लियर कर दिया जाए इन बॉन्ड्स का, राइट। तो ये है, तो 81 का फुल फॉर्म है एडिशनल टीयर 1 बॉन्ड। ये एक टाइप का अनसिक्योर्ड परपेचुअल बॉन्ड हमें देखने को मिलता है जो कि बैंक जारी करती है अपनी कोर कैपिटल बेस को जो है वो बूस्ट करने के लिए, बासल 3 नॉर्म्स को मीट करने के पर्पस के लिए। यानी कि बासल 3 नॉर्म्स जो है, बासल 3 के जो रूल्स हैं या फिर जो उसकी कंडीशंस होती हैं उसको फुलफिल करने के लिए, उसको मीट करने के लिए, कैपिटल जो है वो रेस करने के पर्पस के लिए 81 बॉन्ड्स जो है वो बैंक जारी करती है। 81 बॉन्ड्स के कुछ अनयूजुअल फीचर होते हैं। पहली बात तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि ये सब चीज़ें PRELIMS में आ सकती है। इसकी कोई भी मैच्योरिटी डेट नहीं होती। आपको पता होगा इस बॉन्ड जो होता है एक प्रकार का डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, राइट। कंपनी को जो है वो, कंपनी से आप बॉन्ड लेते हो, कंपनी को पैसा देते हो और बॉन्ड के ऊपर लिखी रहती है डेट, मैच्योरिटी डेट, कि किस डेट पर जो प्रिंसिपल अमाउंट होता है वो कंपनी आपको देती है, इंक्लूडिंग इंटरेस्ट ऑल्सो, या कई बार टोकन्स होते हैं, राइट, जो कि हर साल जो है वो निकाले जा सकते हैं। बट यहाँ पर इसमें प्रॉब्लम यह है इस प्रकार के बॉन्ड्स के अंदर कि कोई मैच्योरिटी डेट नहीं होती। मैच्योरिटी डेट नहीं होने का मतलब कि बैंक जो है वो मतलब अनलिमिटेड पीरियड के लिए जो है वो आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो रख सकती है और उसके बदले में आपको इंटरेस्ट तो देगी, that is for sure. But हाँ, इंटरेस्ट रेट जो होगा उसको कम ज्यादा करना भी बैंक के कंट्रोल में ही होता है। तो इस प्रकार का ये अनसिक्योर्ड बॉन्ड हम लोग को देखने को मिलता है। इसके अंदर कॉल ऑप्शंस होता है जिसमें बैंक को अलाउ किया जा सकता है कि बैंक जो है वो 5 या 10 साल के बाद जो है वो रिडीम कर सके। बट प्रॉब्लम यह है कि बैंक जो होती है वो, आ, मतलब इस प्रकार के बॉन्ड्स जो होते हैं ना, तो सिर्फ उसका इंटरेस्ट देती है और इटर्निटी के लिए, मतलब कि लाइफ लॉन्ग अनलिमिटेड टाइम के लिए हमें देखने को मिल सकता है कि एक बार ये बॉन्ड लेने के बाद, यानी कि पैसा लेने के बाद, बॉन्ड सामने वाले व्यक्ति को देने के बाद प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो बैंक देती नहीं है, उसके बदले में इंटरेस्ट देती रहती है। और दूसरी बात, बैंक जब 81 बॉन्ड्स इशू करती है तो इवन वो इंटरेस्ट पे आउट जो है एक साल का, एक पर्टिकुलर ईयर का, वो स्किप भी कर सकती है। मतलब कि बैंक के पास ये पूरी अथॉरिटी है कि बैंक सामने वाले व्यक्ति को एक आधी साल के लिए अगर इंटरेस्ट नहीं देना चाहे तो वो नहीं भी देगी। इवन उसकी बॉन्ड की जो फेस वैल्यू होती है, मतलब फेस वैल्यू यानी कि जो पैसा उसने दिया होता है, राइट, जमा कराया हुआ है और बॉन्ड लिए होते हैं जिस पैसे पे, तो उस मनी को जो है उसकी फेस वैल्यू जो है उसको भी कम कर सकती है, रिड्यूस कर, कर सकती है, ये बोलते हुए कि जो पैसे की वैल्यू जैसा आप जानते हैं गाइस गिर जाती है, तो वो ये बोलते हुए जो है वो उसके वैल्यू जो है वो गिरा सकती है। तो इस प्रकार की चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और तीसरा अनयूजुअल फीचर कि अगर आरबीआई को लगता है कि बैंक जो है वो उसके अंदर थोड़ी सी इश्यूज चल रहे हैं एनपीए को लेकर, तो आरबीआई जो है वो सिंपली बैंक को कह सकती है कि कैंसिल कर दें अपने आउटस्टैंडिंग 81 बॉन्ड्स को बिना किसी इन्वेस्टर से कंसल्ट किए। तो ऐसी चीज भी हम लोग को देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार के अनयूजुअल फीचर हम लोग को 81 बॉन्ड्स में देखने को मिलते हैं। तो 81 बॉन्ड्स के बारे में ये तीन चार पॉइंट्स आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। Association of mutual funds in India जो है उन्होंने आरबीआई और सेबी से रिक्वेस्ट करी थी कि टेम्पररी जो है वो राइट डाउन कर दो 81 बॉन्ड्स को येस बैंक के, instead of completely write off करने की जगह, मतलब कि ड्यूज को पे करने की जगह इसको जो है वो, वो कर दो, मतलब कि आप टेम्पररी पीरियड के लिए जो है वो बंद कर दो, कि मतलब कि पैसा अटका दो लोगों का। तो ये चीज जो है वो देखने को मिली थी। तो ये इस प्रकार की चीज हुई थी, बट वो सब चीजें आप लोग को ध्यान में नहीं रखना। और देखो टेम्पररी राइट डाउन का मतलब क्या होता है, बॉन्ड्स के अंदर कॉल ऑप्शंस होता है पांच साल के बाद का, कि पांच साल के बाद जो है वो मैच्योर हो सकते हैं, बट अगर सेंट्रल बैंक अलाउ करती है एक टेम्पररी राइट डाउन की प्रोसीजर, तो इसमें जो भी पैसा जो होता है वो वहीं के वहीं फ्रीज हो जाता है, मतलब कि कुछ समय के लिए बैंक के ऊपर वो लाइबिलिटी जो है वो नहीं आती है। तो ये वाली बात हो गई। अब नेक्स्ट है नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन की बात करेंगे तो इंडिया ने प्रोड्यूस किया है तीन सुपर कंप्यूटर्स 2015 से, और ये नेशनल सुपर कंप्यूटर मिशन के अंदर हमें देखने को मिलते हैं, सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंदर। तो ये चीज आप ध्यान में रखना, हम लोगों ने तीन जो है वो सुपर कंप्यूटर जो है वो 2015 के बाद से प्रोड्यूस किए हैं। तो आपको ये कंप्यूटर के नाम पता होना चाहिए। परम शिवाय, ये आईआईटी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वाराणसी के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, और दूसरा आईआईटी खड़गपुर के अंदर। ये सब चीजें अगर याद भी ना रखो कहाँ कहाँ पर है, बट एटलीस्ट आपको इसके थोड़े से परम शिवाय जैसे ये नाम है उसके बारे में आपको ध्यान में रखना है, और दूसरा है परम ब्रह्म, राइट। तो ये हम लोग को सुपर कंप्यूटर के नाम देखने को मिल रहा है। और चाइना जो है वो पूरी दुनिया भर में लीड करता है सब सुपर कंप्यूटर के मामले में, मतलब कि सबसे ज्यादा सुपर कंप्यूटर उसके पास है। और पिछले छह महीने में ही, मतलब इस डेट से मार्च 2020 से इसने आठ और सुपर कंप्यूटर जो है वो ऐड कर लिए, और मार्च 2020 तक 227 सुपर कंप्यूटर की लिस्ट जो है वो उसके पास हमें देखने को मिलती है। और नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन जो है गाइस, इसका मेन मकसद ये है कि सेटअप करना 70 हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग फैसिलिटी हमारी कंट्री के अंदर, जिसका मेन एम ये हो सके कि हमारी कंट्री के जितने भी नेशनल अकेडमिक है, मतलब कि आई आई टीज और इस प्रकार के जो इंस्टीट्यूशंस हैं और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो आपस में कनेक्ट हो सके, राइट। जैसे कि सब साथ में मिलकर, जैसे कि ये हमारा प्रोजेक्ट भी है आने वाले समय के लिए कि हमें कुछ इस प्रकार से नेटवर्क क्रिएट करना है कि हमारी कंट्री पर कहीं पर भी अलग अलग जगह पर जो मतलब इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वेल नोन इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, नेशनल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, तो वो और रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जो लैब्स होती हैं आपस में कनेक्ट कर सके और कोलैबोरेट करके जो है वो एक प्रोजेक्ट पर सभी के सभी एक एक एट अ टाइम एक प्रोजेक्ट जो है एक प्रोजेक्ट पर काम कर सके रियल टाइम बेसिस पर। और इसकी पेरेंट बॉडी जो है वो ministry of electronics and IT information technology है, मीटी है, और department of science and technology हमें देखने को मिलती है इस मिशन की। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी इस मिशन के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है।
आगे की चर्चा करते हैं। Nodal agency national super computing mission की जो है वो कौन है? सी डैक जो पुणे के अंदर है, centre for development of advanced computing और Indian Institute of Science Bengaluru, right. अब शेयर्ड इकोनॉमी क्या होता है, इस प्रकार के टर्म्स को आ जाते हैं न्यूज वगैरह में इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, तो क्वेश्चन आ जाता है कि शेयर्ड इकोनॉमी क्या है। तो इंडिया के अंदर शेयर्ड इकोनॉमी जो है वो 2020 के एंड तक एस्टीमेट लगाया गया था कि 2 बिलियन यूएस डॉलर होगी। In the sharing economy individuals are said to rent और share things like cars, homes, personal time, personal time also to other individual in peer to peer fashion. तो देखो शेयर्ड, शेयरिंग इकोनॉमी में लोग बाग क्या करते हैं, अपने किसी ऑब्जेक्ट को या फिर अपने टाइम को जो है वो शेयर करते हैं। By making it easier to exchange resource on demand. और शेयरिंग इकोनॉमी जो है वो एफिशिएंसी को मतलब वो कर देती है, बढ़ा देती है, क्योंकि देखो ऑब्वियस सी बात है कि एक घर खरीदना और घर को रेंट में लेना, उसमें जमीन आसमान का अंतर हो जाता है। जैसे कि आपको एक कमर्शियल बिल्डिंग जो है वो खरीदनी है तो उसमें आपके करोड़ों लग जाएंगे, बट अगर आपको उसको किराए पे लेनी है तो उसमें कुछ लाख में ही जो है वो आप वो कर लोगे, मतलब ले लोगे, राइट। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। और काफी सारे सर्कमस्टांसेस में it allows participants to get by without owing valuable items, वो चीज़ मैंने भी आपको बताई। तो यही शेयर, शेयरिंग इकोनॉमी जो है इसके अंदर कुछ टाइप के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स भी हमें देखने को मिलते हैं जो कि बायर और सेलर को कनेक्ट करते हैं। जैसे कि मेरे ख्याल से ओ एल एक्स है, राइट, इस प्रकार के प्लेटफॉर्म्स हमें देखने को मिलते हैं। और तो ये होती है शेयरिंग इकोनॉमी, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ी सी ध्यान में रखना। अब देखिए प्लांट को लेकर एक स्टडी सामने आई है, तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के बारे में आप जानते ही हैं। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के थ्रू, अ, सोलार एनर्जी से प्लांट जो है वो अपना क्या करती है, सूर्य की किरणों से अपना खाना बनाती है। तो ये बताया जा रहा है कि इस प्रोसेस में प्लांट जो है वो सोलर एनर्जी को अपने पास जो है वो स्टोर करती है शुगर मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में। और हाउएवर इफ सनलाइट मतलब कि solar energy is in excess, अगर ये भारी मात्रा में है तो it can lead to leaves being dehydrated and damaged. तो अगर ज्यादा मात्रा में सोलार एनर्जी होगी तो जो पत्तियां होंगी वो डैमेज भी हो, हो सकती है। और एक्सेस सोलर एनर्जी जो होती है वो ट्रांसफर होती है पिगमेंट क्लोरोफिल से, जो कि, अ, मतलब पत्तियों में, अ, ग्रीन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, पत्तियों को ग्रीन कलर देती है पिगमेंट क्लोरोफिल। और ये दूसरे पिगमेंट जैसे कि कैरोटेनॉइड्स, तो इसमें जो है वो ट्रांसफर हो जाती है solar energy, excess solar energy. और, अ, कैरोटेनॉइड्स जो हैं ये बेसिकली रिलीज करते हैं एनर्जी को एज अ हीट के फॉर्म में, तो बाहर एनर्जी को रिलीज करते हैं ये हीट के फॉर्म में। तो देखो ये वाली जो चीज होती है ना, जैसे कि आपको, आपने अगर Environment की क्लास ली होगी, ईवीएस की क्लास जो मैं कंडक्ट करता हूँ, तो उसमें आपको पता होगा कि मैंने आप लोग को एक पढ़ाया था कि एनर्जी फ्लो, एनर्जी फ्लो के बारे में हमने डिस्कस किया था, जिसमें हम ये भी बोल रहे थे कि एनर्जी जो है वो निकलती भी है हीट के फॉर्म में, राइट। एक्सेस एनर्जी जो है वो हीट के फॉर्म में लॉस होती है, तो ये एनर्जी का लॉस ही हम लोग को देखने को मिलता है जो कि हीट के फॉर्म में जो है वो रिलीज होता है। तो वही वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। तो देखो इसमें सार ये चीज है आपके PRELIMS के लिए, आपको ये ध्यान में रखना है कि जब पत्तियों के अंदर जब हम देखते हैं या फिर, अ, प्लांट के पास जब ज्यादा एक्सेस मात्रा में सोलार एनर्जी आती है, राइट, तो उस एनर्जी को वो रिलीज करती है अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि देखो ज्यादा मात्रा में एनर्जी आएगी सोलार एनर्जी तो वो क्या है प्लांट्स के लिए हार्मफुल है, प्लांट्स डैमेज हो जाएंगे।
और ये क्या कर सकती है, अपने आप को बचाने के लिए हीट के फॉर्म में जो है वो उसे रिलीज कर देती है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज आपको बस ध्यान में रखनी है। और ये रिलीज करती है कौन, ये, ये वाली चीज आपको ध्यान में रखना है। कार, कार टेनॉइड्स, कार्टेनॉइड जो है, कैरोटेनॉइड्स, ये रिलीज करती है प्लांट से हीट को। ये वाली चीज आप थोड़ी सी पता होनी चाहिए बस आपको, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट जो है महुआ बेस्ड अल्कोहलिक ड्रिंक जो है वो लॉन्च कर रही है। महुआ, महुआ के बारे में आप लोग जानते होंगे, ये देसी दारू, देसी शराब, वैसे भी देसी दारू टाइप की नहीं होती ये भी, और मतलब काफी सारी चीजों से जो है वो मिलकर बनती है, जैसे वीट के जो प्रोडक्ट होते हैं ना उससे मिलकर बनती है। तो महुआ जिसे मधुका इंडिका नाम दिया गया है, ये बेसिकली एक प्रकार का फॉरेस्ट ट्री है, ट्राइबल एरियाज में उगता है, बस्तर छत्तीसगढ़ के, बस्तर वो नक्सली एरिया, और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये रूरल इकोनॉमी के लिए, गांव क्षेत्र की इकोनॉमी के लिए। महुआ के फूल भी होते हैं जो कि शुगर के रिच सोर्स के तौर पर हमें देखने को मिलते हैं। इसमें काफी विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, इवन कैल्शियम तक होता है महुआ में, मतलब कि दारू पी के सेहत बनाई जा सकती है, ये वाली बात बताई जा रही है। और फ्लावर जो है उनको सड़ाया जाता है, डिस्टिल किया जाता है और उनकी लिकर शराब जो है वो बनाई जाती है, और देशी शराब इस प्रकार से कंट्री बियर जो है वो बनाई जाती है। बेवरेज जो है इसे महुआ न्यूट्री बेवरेज जो है वो कहा जा रहा है। हाई न्यूट्रिशनल वैल्यू है और लो अल्कोहल कंटेंट इसमें हमें देखने को मिलता है, मात्र पांच परसेंट का अल्कोहल कंटेंट है। अब देखो इसे डेवलप किया है आईआईटी दिल्ली ने, दो साल की रिसर्च के बाद ट्राइफेड के कोलैबोरेशन के थ्रू जो है वो इसे डेवलप किया गया। तो याद रखना सरकार भी महुआ बनाकर बेच रही है और लोगों की हेल्थ को ध्यान में रखते हुए महुआ बना रही है। जैसे कि जो आदि है ना शराबी, तो उनको कहा जा रहा है कि चलो ठीक है आप शराब नहीं छोड़ सकते, ये पियो, चलो ये पियो, इससे आपकी सेहत भी बनेगी। और मार्केटिंग जो है वो कंडक्ट की जा रही है tribal affairs ministry value addition scheme one Dhan Vikas Karyakram के थ्रू। तो थोड़ी बात हम वन धन विकास कार्यक्रम की भी कर लेते हैं, राइट। तो ये वाली चीज भी आपसे पूछी जा सकती है। तो नेशन वाइड प्रोग्राम है ये। यहाँ पर ट्राइबल क्लस्टर जो है, यानी कि ट्राइबल के जो ग्रुप्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है, जिससे कि वो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं। ट्राइबल लोग जो है वो फॉरेस्ट में रहते हैं, तो वो जो भी जंगल के जो प्रोड्यूस हैं, जड़ी बूटी हो गई, कुछ भी चीज़, तो जो उसे वो कलेक्ट करते हैं तो उसको वैल्यू प्रोवाइड कराते हैं, जिस और इनका मेन एम ये है कि उनकी इनकम बने ट्राइबल लोगों की, राइट। क्योंकि ये जो प्रोडक्ट्स वो कलेक्ट करते हैं तो उसको जो है वो वैल्यू ऐड की जाती है उस प्रोडक्ट में। जैसे कि कुछ पत्ती वगैरह जो है वो कलेक्ट करी तो उससे कुछ डिजाइन बना लिया, कुछ पेंटिंग बना ली, कुछ भी कर लिया, इस प्रकार की चीज़, आर्ट एंड कल्चर टाइप की भी। तो ये सब चीज़ों के बारे में ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड करती है ट्राइबल मिनिस्ट्री और इस प्रोग्राम के थ्रू वन धन विकास कार्यक्रम। और इसमें क्या होता है कि इनके जब प्रोडक्ट जो होते हैं फिर मार्केट में बेचे जाते हैं, उससे जो पैसा मिलता है तो वो इनकी इनकम हो जाती है ट्राइबल लोगों की, राइट। तो ये चीज़ हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिलती है। जैसे मैं आपको बता रहा था, हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं, टेक्सटाइल होता है, फूड आइटम्स होते हैं, जैम्स होता है, पल्प्स होता है, ज्वेलरी होती है, और ट्राइफेड इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है, राइट। ये वाली चीज़। हर्ड इम्यूनिटी, ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है हर्ड इम्यूनिटी के बारे में कि हर्ड इम्यूनिटी होती क्या है। तो देखो हर्ड इम्यूनिटी में होता क्या है, मैं आपको बताता हूँ। ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट प्रोटेक्शन हम लोग को देखने को मिलती है इन्फेक्शियस डिजीज से। तो ये वाली चीज आपसे पूछी जा सकती है, इसके बारे में कई बार हम लोग ऐसे रेगुलर क्लासेस में तो सभी चीज डिटेल में चर्चा कर ही चुके हैं, बट आपको हर्ड इम्यूनिटी के बारे में यही चीज पूछी जाएगी कि ये क्या है। ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट प्रोटेक्शन है इन्फेक्शियस डिजीज से। जब हम देखते हैं कि लार्ज परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन को जब ये डिजीज हो जाती है और वो लोग जब इम्यून हो जाते हैं इस डिजीज से, तो इस इन्फेक्शन को रोका जा सकता है। कैसे रोका जा, जा सकता है? जैसे कि देखना आप, बात समझना। अब देखो ये व्यक्ति जो है, ये दोनों जो है वो इन्फेक्टेड है, ये व्यक्ति जो है वो इम्यून है, ठीक है, बात समझना, ये व्यक्ति इम्यून है, ये नीचे वाले दोनों जो है वो इन्फेक्टेड है। अब वायरस जो है वो फैलेगा किससे? एक व्यक्ति जो है इन्फेक्टेड है उससे दूसरे व्यक्ति में जो है वो वायरस फैलता है, ट्रांसमिशन वायरस का इसी प्रकार से होता है। बट अगर ये व्यक्ति जो है वो इम्यून है, मतलब इसका इम्यून सिस्टम काफी अच्छा है, तो ये क्या करेगा, ये वायरस को आगे दूसरी पॉपुलेशन को फैलने नहीं देगा, राइट। तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं कि हर्ड इम्यूनिटी जो है वो काम करती है, राइट, कि जिन जो लोग इम्यून होते हैं वो, अ, दूसरे लोगों को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, वो एज अ बैरियर के तौर पर काम करते हैं, राइट। तो ये बेसिकली, अ, जो नॉन इम्यून पर्सन है उनके प्रोटेक्शन के लिए हर्ड इम्यूनिटी इस प्रकार से काम करती है। सिंपल सी चीज आपको ध्यान में रखनी है। कोरोना वायरस में हमें देखने को मिल रहा है कि ये इस हर्ड इम्यूनिटी का बहुत जिक्र किया गया था और यहाँ पर हम लोग को भी देखने को मिला था कि हाई ह्यूमन कॉस्ट जो है वो इसमें इन्वॉल्व रहती है, तो क्रिटिसाइज भी किया जा रहा था इस प्रकार की अप्रोच को, राइट, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि लोगों की जान इस पर रिस्क में भी डाली जा सकती है। और यूके सरकार ने कहा है कि हर्ड इम्यूनिटी जो है वो सरकारी पॉलिसी नहीं है, ना ही सरकारी गोल है, बस इसका डिस्कशन हो रहा है कि अगर इस प्रकार की भी चीजें हों जो इम्यून पर्सन है वो इस प्रकार से नॉन इम्यून पर्सन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बट आपको टर्म पता होना चाहिए और बस उसका मीनिंग यही चीज बस आएगी एग्जाम में। अब देखिए notified disaster and state disaster response fund की यहाँ पर बात हो रही है, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने डिसाइड कर लिया है कि कोविड नाइनटीन एक डिजास्टर के तौर पर है और इसको ट्रीट करने के लिए जो स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड है उससे पैसा निकाला जाएगा, right. State disaster response fund जो है ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंडर इसे बनाया गया था। ये प्राइमरी फंड जो है वो स्टेट्स के पास हमें देखने को मिलती है कि किसी भी प्रकार की आपदा आती है, नोटिफाइड डिजास्टर्स वगैरह आते हैं, तो उससे लड़ने के लिए इस कोष से, इस फंड से जो है वो पैसा निकाला जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें 75% कंट्रीब्यूट करती है, राइट, और जनरल कैटेगरी स्टेट्स के लिए और यूनियन टेरिटरीज के लिए, और 90% स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें north eastern state Sikkim, Himachal Pradesh और उत्तराखंड मौजूद रहती हैं। और यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट ने भी नेशनल इमरजेंसी जो है वो पूरी कंट्री में यूनाइटेड स्टेट्स में डिक्लेयर कर दी थी, और इ-, इन्होंने एक, इनके पास कानून है जिसका नाम है स्टैफोर्ड एक्ट, उसको इन्होंने लागू कर दिया था, जिसमें फेडरल गवर्नमेंट है, मतलब कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट इनकी हमें देखने को मिलती है वो कंट्रीब्यूट करती है 75% को-, अ, मतलब कॉस्ट रिलीफ के लिए, मतलब कि राहत प्रोवाइड कराने के लिए स्टेट्स को। तो ये वाली चीज इनकी हमें देखने को मिलती है। और यूनाइटेड स्टेट्स में ये वाला जो कानून है वो स्टैफोर्ड कानून है, ये वाली चीज भी थोड़ी सी ध्यान में रखना PRELIMS के लिए।
अब आगे की चर्चा करते हैं, नेशनल करियर सर्विस की यहाँ पर बात हो रही है। नाम से समझ में आ रहा है कि हो सकता है कि कोई एक सेंटर हो, हम पढ़ नहीं रहे अभी, अनुमान लगाते हैं। जैसे मान लेता हूँ मैं आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, वैसे तो पढ़ लिया होगा रेगुलर स्टूडेंट ने, क्योंकि मैं हर एक टॉपिक को बहुत अच्छे से एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। तो इसमें भी आपको सिर्फ ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि एक ऐसा सेंटर है जो कि लोगों के करियर काउंसलिंग जो है वो करने में मदद करेगा। तो parliamentary standing committee on labour ने अपनी अपनी रिपोर्ट में यह बताया गया है कि फंड्स का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है union labour and employment ministry के द्वारा, और अभी तक ऑलमोस्ट 20% ही पैसा जो है 2019-2020 के बजट के मुताबिक 20% ही पैसा जो है वो खर्च किया गया है। और ये इसी चीज़ पर किया गया है कि नेशनल करियर सर्विस स्कीम जो है उस पर पैसा खर्चा नहीं जा रहा है। तो आपको ये नेशनल करियर सर्विस स्कीम के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो मिशन मोड प्रोजेक्ट्स ये हम लोग को देखने को मिलता है और ई गवर्नेंस प्लान के अंडर आता है ये। और इसका काम यह है कि जो जॉब सीकर्स हैं, यानी कि जिन लोग को जॉब की आवश्यकता है और जो एम्प्लॉयर्स हैं जिनको एम्प्लॉइज चाहिए, तो उनके गैप को फुलफिल करता है। जॉब सीकर्स तो सीकर्स को एम्प्लॉयर्स तक पहुंचाता है काउंसलिंग करके उनकी, राइट। तो ये चीज़ इसकी हमें देखने को मिलती है नेशनल करियर सर्विस की, राइट। तो करियर रिलेटेड सर्विसेज जैसे कि dynamic job matching, career counselling, तो ये सब इसके जो है वो काम होते हैं। स्किल डेवलपमेंट पर भी ये फोकस करती है, राइट। तो ये सब चीज़ें बस आप लोग को थोड़ी सी इसके बारे में बस एक आइडिया होना चाहिए छोटा सा। अब रोसालिंड फ्रैंकलिन की बात करें गाइस, तो पहला यूरोपियन मार्स रोवर है, ये वाली चीज आप ध्यान में रखना, क्वेश्चन आ सकता है। रोसालिंड फ्रैंकलिन क्या है, तो मार्स का रोवर, ठीक है, मार्स में जाकर ये चलेगा। इसे बताया जा रहा है कि 2022 में जो है वो लॉन्च किया जाएगा और यूरोप का ये हम लोग को मार्स रोवर देखने को मिल रहा है पहला रोवर। एक्सो मार्स प्रोग्राम के अंडर बिल्डअप किया गया है। एक्सो मार्स प्रोग्राम का मेन एम यह है कि जो भी क्वेश्चंस हैं कि मार्स पर क्या लाइफ होने की, जीवन होने की संभावना है क्या, तो उस क्वेश्चन को जो है वो एड्रेस करेगा ये इनका mission, exo Mars programme mission. दूसरे और मार्स के मिशन आप लोग को थोड़े अच्छे से पता होने चाहिए, जैसे कि नासा का परसीवरेंस रोवर हमें देखने को मिलता है और इसे मार्स 2020 के नाम से जाना जाता है। और चाइनीज मार्स रोवर भी जो है हमें देखने को मिलता है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का होप मार्स ऑर्बिटर है, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी मार्स के मिशन के बारे में एक जनरल आइडिया होना चाहिए। अब इंडस्ट्रीज के कैटेगराइजेशन की यहाँ पर बात हो रही है, तो इंडस्ट्रीज को कैटेगराइज किया गया है उनके पॉल्यूशन के आधार पर। तो Environment की क्लास में ये वाला टॉपिक जो है ये मेरे ख्याल से आज या कल में जो भी स्टूडेंट Environment की क्लास में उनको ये वाला टॉपिक सेम मिल जाएगा, क्योंकि इंडस्ट्रीज के कैटेगराइजेशन की भी हम लोग जो है वो बात करते हैं एयर पोल्यूशन के अंदर, जिसपे हमने मतलब नॉर्मल जो Environment पोल्यूशन का जो टॉपिक है तो उसमें इंडस्ट्रीज को किस प्रकार से कैटेगराइज किया जाता है, तो उसके बारे में भी हालांकि मैंने आपको एक आइडिया दिया भी था। तो ministry of environment forest and climate change जो है वो कैटेगराइज करती है, यानी कि अलग-अलग कैटेगरीज में डालती है इंडस्ट्रीज को पॉल्यूशन, पॉल्यूशन के आधार पर कि किस प्र-, कितनी पॉल्यूशन जो है वो इंडस्ट्री करती है उस आधार पर। क्राइटेरिया क्या होता है, तो ministry of environment forest and climate change ने एक क्राइटेरिया डेवलप किया है कि किस प्रकार से इंडस्ट्रियल सेक्टर को कैटेगराइज किया जाएगा उनके पॉल्यूशन इंडेक्स के आधार पर, राइट, कि कितना जो है वो एमिशन मतलब पॉल्यूटेंट्स, एयर पॉल्यूटेंट्स Environment में या फिर वाटर पॉल्यूटेंट्स या हजार्डस वेस्ट जो है वो जनरेट करती हैं। तो ये चीज़ इसकी हमें देखने को मिलती है। तो कौन सी कौन सी कैटेगरीज हैं इस प्रकार की, तो इसके बारे में एक जनरल सा आपको आइडिया होना चाहिए। तो देखो रेड कैटेगरी, ऑरेंज कैटेगरी, ग्रीन कैटेगरी हमें देखने को मिलती है। रेड कैटेगरी जिसके अंदर आती है सीमेंट इंडस्ट्री। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं, बताओ कि ये पॉल्यूशन के आधार पर जो इंडस्ट्रीज को कैटेगराइज किया जाता है तो उसमें रेड कैटेगरी की इंडस्ट्रीज कौन सी कौन सी हैं, तो cement, petrochemical, pharmaceutical, sugar, paper भी याद रखना, पेपर एंड पल्प भी रेड कैटेगरी के अंदर आ जाती है क्योंकि कार्बन वहां से एमिट होता है। न्यूक्लियर पावर प्लांट्स ऑब्वियसली आएगी आएगी, organic chemicals, fertilisers, fire cracker. अब देखो यहाँ पर ऑर्गेनिक शब्द भी जुड़ गया है तो उससे कंफ्यूज मत होना, नहीं तो पता लगे ग्रीन कैटेगरी में इसको डाल दो ऑर्गेनिक नाम सुन के, राइट। तो इसको, इन सब चीजों को ध्यान में रखना और ऐसी ही चीज जो है वो उठाकर पूछ ली जाती है। ऑरेंज कैटेगरी की बात करें तो इसके अंदर coal, washeries, glass manufacturing, paint, stone crusher, aluminium and copper extraction from scarp, मतलब कि ये कम थोड़ी लेस पॉल्यूशन जो है वो क्रिएट करती है। और ग्रीन कैटेगरी के अंदर हमें देखने को मिलता है कि इसके अंदर आ जाती है aluminium utensils, steel furniture, soap manufacturing, tea processing. फिर एक कैटेगरी आती है व्हाइट कैटेगरी, इसके अंदर हम देखते हैं कि प्रैक्टिकली नॉन पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री है ये। तो अब देखो एक और चीज डिफरेंस ध्यान में रखना कि ग्रीन कैटेगरी जो है वो नॉन पॉल्यूटिंग नहीं है, व्हाइट कैटेगरी हमें देखने को मिलता है कि प्रैक्टिकली नॉन पॉल्यूटिंग है, कि ये पॉल्यूशन नहीं करती, जिसके अंदर air cooler, air conditioning units आ जाती है, चॉक फैक्ट्रीज हम लोग को देखने को मिलती है, बिस्किट ट्रे यूनिट्स हम लोग को देखने को मिलती है। इसे ग्रीन क्लियरेंस की आवश्यकता नहीं होती, मतलब फाइनेंसिंग पर्पस के लिए, इजियर फाइनेंसिंग पर्पस के लिए। अब देखो इसमें एयर कंडीशन यूनिट्स भी हैं और आपको पता है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है वो एयर कंडीशन रिलीज करती है, राइट, उसकी। बट इसकी जो इंडस्ट्री जो होती हैं जो इस प्रकार के पार्ट्स वगैरह तैयार करती हैं तो वो व्हाइट कैटेगरी के अंदर शामिल है। तो इस प्रकार से भी आपको डिफरेंस थोड़ा सा पता होना चाहिए। और इंडस्ट्री जो कि हमें देखने को मिलता है कि जिसका स्कोर 60 या उससे ऊपर के स्केल में हम लोग को वन टू हंड्रेड के देखने को मिलता है, उन्हें रेड में शामिल कर दिया जाता है। जिनको 41 से 59 का स्कोर प्राप्त होता है उसे ऑरेंज में रख दिया जाता है। जिनको 41 से 40 का स्कोर प्राप्त होता है वो ग्रीन में रहती है। जिन्हें 20 से नीचे का स्कोर प्राप्त होता है वो व्हाइट में रहती है, राइट। तो ये चीज हम लोग को इन सब इंडस्ट्रीज की देखने को मिलती है, इस प्रकार से कैटेगराइज किया जाता है। बोको हरम डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, बोको हरम जो है वो क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये हमें एक मिलिटेंट ग्रुप देखने को मिलता है, इस्लामिस्ट इंसर्जेंट ग्रुप है ये, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न नाइजीरिया से लेकर वेस्ट अफ्रीकन की जो कंट्रीज हैं जैसे कि नाइजर, चाड, कैमरून और वहां पर एक लेक चाड बेसिन हमें देखने को मिलता है, तो वहां पर ये ऑपरेट करता है बोको हराम। सन 2000 में बोको हराम जो है वो उभर कर आई थी नाइजीरिया के अंदर, राइट। और एक छोटी सुन्नी इस्लामिक सेक्ट हमें देखने को मिलती थी जो कि स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन और इंप्लीमेंटेशन इस्लामिक लॉ का करती थी, मतलब इस्लामिक लॉ को स्ट्रिक्टली ये फॉलो करती थी सुन्नी इस्लामिक सेक्ट। ये ग्रुप जो है उसे ऑफिशियली कहा जाता है जामा अल अस-सुन्ना लीदा, राइट, लीदा वा अल जिहाद, तो ये इसको जो है वो कहा जाता है और इसे बोको हराम कॉमनली कहते हैं। और बोको हराम जो नाम दिया गया है ये यहाँ पर रहने वाली जो लोका हाउसा स्पीकिंग जो पॉपुलेशन है, ये जनता है, तो उन्होंने इसका नाम लोको, बोको हराम जो है वो दिया है। ये जो ग्रुप है गाइस, ये रिजेक्ट करता है वेस्टर्न एजुकेशन को और कल्चर को, राइट, और कहता है कि ये जो हराम है, मतलब कि ये जो वेस्टर्न एजुकेशन और कल्चर जो है वो हराम है, इसको बैन करना चाहिए। तो ऐसा जो है वो कहा जाता है, कहा जाता है कि इस्लाम में इनको बैन करने के बारे में मेंशन है। तो ये वाली चीज़ आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए, कंट्रीज वगैरह की लोकेशन वगैरह के बारे में भी थोड़ी सी आपको जानकारी होनी चाहिए। क्वेश्चन आ सकता है कि वर्ली अभी न्यूज में था, क्या है ये, तो आपको ध्यान में रखना है गूगल की पेरेंट कंपनी जो है ना अल्फाबेट, तो उसी की एक सब्सिडरी कंपनी हमें देखने को मिल रही है, जिसका मेन फोकस है साइंस और हेल्थ केयर के ऊपर, राइट। और 2015 में इसे लॉन्च किया गया था। ये क्लेम करती है कि इसे एक ऐसी दुनिया बनानी है, इसको एक ऐसा मिशन तैयार करना है जिसमें पूरे दुनिया भर के लोगों का जो डेटा जो है उसका इस्तेमाल किया जा सके उनकी लाइफ को बेटर बनाने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए। तो ये इसका मेन पर्पस हमें देखने को मिल रहा है। और अभी ये डेवलप कर रही है कुछ टूल्स और डिवाइसेस जिसमें वो कलेक्ट कर रही है, ऑर्गेनाइज कर रही है, एक्टिवेट कर रही है हेल्थ डेटा को, और एक हमें देखने को मिल रहा है कि किस प्रकार से डिजीज को मैनेज करना है, प्रिवेंट करना है, तो उसके पूरे वो एल्गोरिदम जो है वो तैयार कर रही है, बना रही है। ये यूनाइटेड स्टेट्स की सरकार को मदद कर रही है एक वेबसाइट डेवलप करने के लिए कि जिससे कि अगर किसी को कोई पर्टिकुलर, जैसे कोरोना वायरस की बात करें तो उसके अगर सिम्टम्स आ रहे हैं तो तुरंत जो है वो कहाँ पर जाकर जो है वो अपने आसपास की लोकेशन पर टेस्ट करा सकते हैं, तो उसकी उन्हें जो है वो जानकारी मिल जाए। तो यूनाइटेड स्टेट्स की सरकार जो है वो वर्ली के साथ कोलैबोरेट करके एक वेबसाइट बना रही है। सिंपल सी चीज़ बस आपको ये ध्यान में रखनी है। अब देखो सोप जो है, जो साबुन जो होता है ना, किस प्रकार से कोरोना वायरस को टैकल करने में मदद करता है। तो देखो ये वाला जो चीज़ है ये मेंस में आप लिख सकते हो, वैसे उतना मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ फिर भी बाई चांस कुछ चीज़ आ जाए PRELIMS में तो आपको थोड़ा पता होना चाहिए। तो डब्ल्यू एच ओ ने गाइडलाइन जारी करी थी कि किस प्रकार से कोरोना वायरस के इन्फेक्शन को रिड्यूस किया जा सकता है। उनमें से एक जो चीज़ थी वो ये थी, कहा गया है कि अपने आप अपने हाथ जो है वो साफ करें अल्कोहल बेस्ड हैंड रब से या वॉश करें सोप या वाटर से। तो वही वाली चीज़ है। तो सोप कैसे मदद करेगा, ऑब्वियसली बात आप सभी जानते हो, हाथ धोकर मदद होगी इसमें, तो और कुछ नहीं है इसके अंदर, राइट। सिंपल सी चीज़ हमें देखने को मिलती है। और सोप के बारे में कुछ चीज़ें जो है वो बताई हुई है, सिंपल सी जो साइंस वगैरह में आप जो है वो पढ़, पढ़ा ही होगा आपने थोड़ी बेसिक सी चीज़ें इसकी, और वैसे इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। चार स्टेजेस हम लोग को कोरोना वायरस के ट्रांसमिशन के क्या देखने को मिलते हैं। तो पहला स्टेज जो है वो इंपोर्टेड ट्रांसमिशन, यानी कि बाहर की कंट्री से कोरोना वायरस आ गया। दूसरा स्टेज अब बाहर की कंट्री से कंट्री के अंदर आया तो फिर लोकली जो है वो स्प्रेड हो रहा है, राइट। और ट्रांसमिशन जो हो रहा है वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट इन्फेक्टेड पर्सन के साथ हो रहा है कंट्री के अंदर ही। तीसरा stage community transmission, community community के बीच में जो है वो ट्रांसमिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। बहुत, बहुत भारी मात्रा में लोगों, लोग जो है वो अफेक्ट हो रहे हैं, और ऐसे लोग अफेक्ट हो रहे हैं जिनका कोई ट्रैवल रिकॉर्ड हिस्ट्री जो है वो नहीं है, राइट, या फिर ऐसे एरिया पर वो नहीं गए हैं जि-, जिन एरियाज पर ये ट्रांसमिशन फैला था, क्योंकि एक आधी सदस्य जो होता है वो पूरी कम्युनिटी को वो कर देता है, इन्फेक्ट कर देता है, और फिर वो कम्युनिटी जो होती है वो दूसरे फर्दर ट्रांसमिशन इस प्रकार से इफ, अ, बढ़ता जाता है। तो इंडिया की स्ट्रेटेजी सोशल डिस्टेंसिंग और आइसोलेशन की ये एम करती है कि कम्युनिटी ट्रांस, ट्रांसमिशन को जो है वो चेक करना है। और चौथा जो है वो एपिडेमिक हमें देखने को मिलता है, महामारी, एक लार्ज आउटब्रेक हम लोग को देखने को मिलता है, भारी मात्रा में लोगों को जो है ये हो जाता है। तो ये वाली चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
It is less severe than pandemic. Pandemic से कम सीवियर है, क्योंकि पेंडेमिक जो होता है वो लार्ज एरिया पर होता है, उससे कम एरिया पर जो होता है वो एपिडेमिक हम लोग को देखने को मिलता है। और Indian Council of Medical Research ने अनाउंस किया है कि वो टेस्टिंग करेगी इन्फ्लुएंजा पेशेंट्स को बिना किसी ट्रैवल हिस्ट्री की, मतलब जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है उनको भी जो है वो टेस्ट किया जाएगा, और या फिर उनको भी टेस्ट किया जाएगा जो, अ, कोरोना वायरस डिजीज के, यानी कि जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके कॉन्टैक्ट में ना आए हों, तो उनको भी टेस्ट करने का अनाउंसमेंट उन्होंने किया था। वैसे तो ये सब चीज़ें पुरानी हो चुकी हैं, अब एग्जाम में नहीं आएंगी, बट फिर भी जो क-, काम की चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड, ये चीज़ पूछी जा सकती है। सन 2000 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। इसे सेटअप किया गया था सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा, और ये Ministry of Environment Forest and Climate Change के अंडर आती है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है गाइस, तो एयर पोल्यूटेंट्स जो एमिट होते हैं इंटरनल कंबशन इंजन के थ्रू गाड़ियों के, राइट, तो उसे कंट्रोल में रखना है, राइट, मतलब कि गाड़ियों से जो पोल्यूटेंट्स निकलते हैं ना, तो उसे कंट्रोल में रखने के लिए हम लोग को देखने को मिलता है कि ये भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड्स जो है वो हमें देखने को मिलता है। अरे देखो, भारत स्टेज हम लोग बी एस फोर की बात करते हैं ना, B S four, B S five को हम लोग स्किप करके बी एस सिक्स पर आ रहे हैं, तो वो उसी की बात हो रही है, भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड इसी की बात हो रही है। जो गाड़ियों से जो धुआं निकलता है ना, तो उसके लिए भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड जो है होता है वो काम करता है हमारी कंट्री के अंदर। तो ब-, बताती है, मतलब भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड्स होते हैं, तो ये एक प्रकार के स्टैंडर्ड्स होते हैं जो कि कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को जो है वो या व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को जो है वो दिए जाते हैं। उनको कहा जाता है कि आपकी गाड़ियों में से जो है वो इतने से ज़्यादा, यानी उनको बता दिया जाता है फिगर्स कि इतने से ज़्यादा एमि-, अ, अ, मतलब पॉल्यूटेंट जो है वो एमिट नहीं होना चाहिए आपकी बनाई गई गाड़ियों से, और अगर होते हैं तो फिर आपकी गाड़ियों को अलाउ नहीं किया जाएगा इंडियन रोड्स पे चलने के लिए। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। और यूरोपियन, अ, जो एमिशन स्टैंडर्ड जो है, यूरोपियन नॉर्म्स जो है, उसके ऊपर आधारित हम लोग को भारत स्टेज एमिशन नॉर्म्स देखने को मिलते हैं। पहली बार सन 2000 में हम लोग इसको इंट्रोड्यूस कर किया था हम लोगों ने, और इंडिया 2000 के नाम से इसे जाना जाने लगा। फिर बाद में बी एस टू 2001 में लाया गया। अब जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे और स्ट्रिक्ट होते जाएंगे एमिशन नॉर्म्स, मतलब कि कम पोल्यूटेंट्स Environment में रिलीज करना है। और फिर भारत स्टेज 3 आया 2005 में, उसके बाद फिर हम लोगों ने भारत स्टेज 4 को जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिया था। बट अब हम जो है वो भारत स्टेज 6 को जो है वो, अ, वो कर रहे हैं, अ, स्किप कर रहे हैं, और हमने डिसाइड किया है कि भारत स्टेज 5 को स्किप कर रहे हैं, और हमने डिसाइड किया है कि भारत स्टेज 6 जो है वो 2020 से हम लोग ने लागू कर दिया है, राइट। तो ये वाली चीज़ भी आप लोग को इस प्रकार की थोड़ी सी पता होनी चाहिए। अब भारत स्टेज 6 एमिशन जो है वो किस प्रकार से भारत स्टेज 4 से डिफरेंट है, तो ये वाला भी एक आइडिया रखो आप, राइट, क्योंकि मार्केट में आज की डेट में ज्यादा गाड़ियां हम लोग को भारत स्टेज 4 की देखने को मिल रही हैं। तो इसमें हमें डीजल पार्टिकुलेट फिल्टर की जब बात होती है और सेलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन की जब बात होती है, तो इसे इंट्रोड्यूस किया गया था भारत स्टेज 6 नॉर्म्स के अंदर, और ये भारत स्टेज 4 का पार्ट नहीं था। मतलब डीजल पार्टिकुलेट फिल्टर मतलब एक ऐसा फिल्टर जो कि डीजल को फिल्टर करता हो, और catalytic reduction, selective catalytic reduction मतलब कि कुछ सेलेक्टिव पॉल्यूटेंट को जो है वो कम करने के लिए, यानी कि उसको वो Environment में रिलीज ना हो, उसके लिए भी फिल्टर जो है वो उसमें लगाए गए। रियल ड्राइविंग एमिशन Will be introduced in India for the first time with the implementation of Bharat stage 6 emission norms. तो रियल ड्राइविंग एमिशन जो है उसको भी इंट्रोड्यूस कर दिया गया, राइट, भारत स्टेज 6 नॉर्म्स के साथ। और इट विल मेजर, ये मेजर करेगा, ये आंकड़ा जो है वो बताएगा कि किस प्रकार से रियल टाइम कंडीशन के अंदर, मतलब जैसे लेबोरेटरी कंडीशन जो होती है लैब्स में, देखो लैब्स में हम लोग क्या देखते हैं या फिर सर्विस सेंटर में हम लोग क्या देखते हैं कि गाड़ी को एक ही स्पीड, आपने कभी देखा होगा, कभी आप गए होगे सर्विस सेंटर पे, जैसे हम बोलते हैं ना कि गाड़ी का एवरेज चेक करना है भैया कि कितना एवरेज दे रही है वो, तो वो एक प्लेटफॉर्म पर रख देते हैं गाड़ी को, गाड़ी को चलाते रहते हैं और वो एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर चलती रहती है। बट इंडियन रोड्स के अंदर ब्रेक भी लगाना पड़ता है, ट्रैफिक भी देखना पड़ता है, है ना, ट्रैफिक वगैरह भी रहते हैं, तो बार बार ब्रेकिंग होती है, बार बार एक्सेलरेशन होता है, राइट, गियर शिफ्टिंग हम लोग को देखने को मिलती है, तो उसमें भी लोड पड़ता है, तो लोड के हिसाब से ही हम लोग को एमिशन देखने को मिलते हैं, राइट। तो यहाँ पर जो गाड़ी की जो रियल टाइम कंडीशन है तो उसको जो है ये मेजर करेगा कि रियल टाइम गाड़ी का एमिशन जो है वो क्या होता है रियल टाइम कंडीशन के हिसाब से। तो ये चीज जो है वो पहली बार भारत स्टेज 6 में इंट्रोड्यूस की गई है। ये अच्छे से आप ध्यान से याद रखना क्योंकि इस प्रकार की चीजें आ सकती है। और देखो पोल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए हम लोग वेरियस कदम उठा रहे हैं, तो उनमें से ऐसा कदम भी आप भारत स्टेज के बारे में भी मेंशन कर सकते हैं अपने मेन्स के अंदर। ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक्स ये मैंडेटरी कर दिया गया है सभी गाड़ियों के लिए, सभी व्हीकल्स के लिए कि ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक्स यानी कि गाड़ियों में ही डायग्नोस्टिक्स टूल्स होने चाहिए या मशीनरी होनी चाहिए इस प्रकार की जो कि गाड़ी के एमिशन रिकॉर्ड जो है वो मेंटेन करके रखे, बताती रही। अब देखिए सल्फर और नाइट्रोजन ऑक्साइड के कंटेंट की बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है ये, इसको तो बहुत अच्छे से ध्यान में रखना। तो सल्फर जो है गाइस भारत स्टेज 6 फ्यूल के अंदर ये 5 गुना कम हम लोग को देखने को मिल रहा है कंपेयर टू सल्फर जो रिलीज होता है भारत स्टेज 4 फ्यूल में। तो उस समय 50 पार्ट्स पर मिलियन सल्फर जो है वो रिलीज होता है, राइट, भारत स्टेज 4 फ्यूल में, और इसमें मात्र 10 पार्ट्स पर, पर, पर मिलियन जो है, पार्ट्स पर मिलियन भारत स्टेज 6 के फ्यूल में जो है वो सल्फर ट्रेसेस जो है वो रिलीज होंगे। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और नाइट्रोजन ऑक्साइड का लेवल जो है वो Bharat stage 6 grade diesel engine के अंदर और पेट्रोल इंजन के अंदर किस प्रकार से रहेगा, तो ये 70% डीजल इंजन के अंदर नाइट्रोजन ऑक्साइड को कट डाउन कर देगा भारत स्टेज 6, और 25% पेट्रोल इंजन से नाइट्रोजन ऑक्साइड को कट डाउन करेगा। तो ये फैक्ट बहुत अच्छे से याद रखना। और भारत स्टेज 6 जो है गाइस ये पार्टिकुलेट मैटर डीजल कार के अंदर 80% तक डाउन कर जाएगा और नाइट्रोजन ऑक्साइड डीजल कार्स में 70% तक कम करेगा और कार्स में 25% तक, जैसे मैंने अभी आपको बताया। अब देखिए प्रॉब्लम ये हो गई है कि अभी इन लोगों ने मैन्युफैक्चरिंग, अ, मैन्युफैक्चरर्स जो है ना, उन्होंने बहुत ज्यादा गाड़ियां वगैरह बना ली थी भारत स्टेज 4 की। अब क्या हो गया कि ये आ गया एक, अ, नोटिफिकेशन आ गया कि भारत स्टेज 4 जो है वो अलाउ किया जाएगा 31 मार्च 2020 तक ही। तो वो अब बोल रहे हैं कि यार हमने तो गाड़ी बना ली, हमारा तो इसमें नुकसान हो जाएगा, हमें अलाउ करो, इसको डेट को जो है वो आगे बढ़ाओ। तो इसको लेकर ये टॉपिक न्यूज में था, बट आपको भारत स्टेज के बारे में ये जो चीज मैंने आपको बताई है ना, ये आपको ध्यान में रखनी है। अब लोपीनाविर और रिटोनाविर की हम लोग बात करेंगे तो एंटी एचआईवी ड्रग है, याद रखना। ये ड्रग का जो कॉम्बिनेशन है ये रिकमेंड किया था यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने कि इसको जो है वो केस टू केस बेसिस पर, यानी कि पेशेंट टू पेशेंट जो है वो पेशेंट की हालत को देखकर जो है वो दिया जा सकता है कोरोना वायरस इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए।
लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की बात करें तो single engine multi role light combat aircraft है ये। इसने मिग 21 फाइटर प्लेन को जो है वो रिप्लेस कर दिया। एरोनॉटिक डेवलपमेंट एजेंसी जो कि ऑटोनॉमस सोसाइटी है डीआरडीओ की, याद रखना एरोनॉटिक डेवलपमेंट एजेंसी जो है एडीए, ये किसकी है? डीआरडीओ की बॉडी हम लोग को देखने को मिलती है। ये बेसिकली डिजाइन एजेंसी और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है ये मैन्युफैक्चरर हम लोग को इसके देखने को मिल रहे हैं तेजस के। और दूसरा सुपरसोनिक फाइटर जेट है ये, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। पहला जो था वो मारुत था, H F twenty four Marut, right. इसके अलावा जनरल रेंज इस, इसकी साढ़े आठ सौ किलोमीटर की हमें देखने को मिलती है और कॉम्बैट रेंज यानी कि जब ये वॉर की स्थिति में आ जाता है तब 500 किलोमीटर की इसकी रेंज हमें देखने को मिलती है, राइट। तो ये वाली चीज़ है जिसके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए। बाकी ये शॉर्ट सर्विस कमीशन की बात हो रही है, परमानेंट कमीशन की बात हो रही है, तो प्रीवियस रिवीजन सीरीज में इसके बारे में पूरी चीज़ डिटेल में हमने अभी कवर करी थी, यानी कि प्रीवियस सेशन के अंदर मेरे ख्याल से फरवरी में कवर करी थी या मार्च के ही स्टार्टिंग में हमने कवर करी थी। अब देखिए पोटेंशियल फिशिंग जोन की यहाँ पर बात हो रही है, मतलब कि ऐसा जोन जो कि मछली पकड़ने के लिए जो है वो बढ़िया है। तो Indian National Centre for Ocean Information Services ने ओशियन सैट सैटेलाइट डेटा का उपयोग किया है और एडवाइजरी जारी करी है, मतलब एडवाइस जो है वो प्रोवाइड करी है कि किस कहाँ कहाँ पर किस किस क्षेत्र को फिशिंग जोन जो है वो बनाया जा सकता है, कौन से क्षेत्र जो है वो पोटेंशियल है फिशिंग जोन के लिए, मतलब कि जहां पर पोटेंशियल है, अ, रिच फिशिंग का, कि वहां पर अच्छी खासी फिशिंग जो है वो हो सकती है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। और ओशियन सैट तो इसे 2009 में लॉन्च किया गया था। It is design to provide service continuity for operational users of ocean colour monitoring instrument on ocean sat 1। तो ओशियन सैट 1 सैटेलाइट में जो इंस्ट्रूमेंट था ओशियन कलर मॉनिटर इंस्ट्रूमेंट, तो उसकी सर्विस को भी ये जो है वो कंटिन्यू करता है, मतलब कि उसकी सर्विस के थ्रू जो है वो अपना डेटा देता है। इसका मेन फोकस ये है कि सरफेस विंड जो है उसको स्टडी करना, ocean surface strata observation, chlorophyll concentration का, क्लोरोफिल कॉन्सेंट्रेशन के डेटा से पता बताऊं क्या लगता है कि समुद्र के नीचे जो है वो अगर जहां जहां पर भी प्लांट्स वगैरह हैं तो प्लांट्स में को-, अ, क्लोरोफिल हमें देखने को मिलता है, तो उसको ये आइडेंटिफाई कर लेता है और उसके थ्रू बता देता है कि कहाँ कहाँ पर, अ, ये है फ्लोरा है, राइट। तो ये चीज़ इस प्रकार से, अ, फाइटोप्लैंक्टन ब्लूम्स वगैरह जो होती हैं उनको मॉनिटर कर लेता है, एटमॉस्फेरिक एरोसोल को, अ, जो है वो स्टडी कर लेता है, जो सस्पेंडेड सेडिमेंट्स हम लोग को पानी में देखने को मिलते हैं तो उसको स्टडी कर लेता है। तो ये सब इसके कुछ फायदे हम लोग को देखने को मिलते हैं। एक और चीज़ जानो, Gagan enabled mariners instrument for navigation and information device, Gemini device इसे हम लोग कहते हैं। तो जेमिनी डिवाइस का इस्तेमाल जो है वो किस पर्पस के लिए किया जाता है? तो जब भी, भी कोई डिजास्टर वार्निंग वगैरह देनी होती है, इंफॉर्मेशन देनी होती है इमरजेंसी के समय पर, राइट, तब उस समय किया जा सकता है। पोटेंशियल फिशिंग जोन को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जा सकता है। ओशियन स्टेट्स फोरकास्ट यानी कि फिशरमैन को बताया जा सकता है कि ओशियन का क्या स्टेटस हम लोग को देखने को मिल रहा है, मतलब कि क्या स्थिति है, राइट। तो वो, अ, ओशियन का जो स्टेट है उसकी फोरकास्टिंग के बारे में बताता है। जेमिनी डिवाइस जो है वो ये रिसीव कर सकती है, ट्रांसफर कर सकती है डेटा जो भी गगन सैटेलाइट से जो रिसीव होते हैं और इसको मोबाइल फोन में ब्लूटूथ कनेक्शन के थ्रू जो है वो ट्रांसफर किया जा सकता है। तो ये कुछ ऐसी डिवाइसेस होती हैं जो कि मोबाइल फोन में विदाउट एनी इंटरनेट जो है वो डेटा प्रोवाइड करा सकती है। क्योंकि देखो समुद्री क्षेत्र में इंटरनेट मिले ना मिले, राइट, पॉसिबल है ही नहीं वैसे तो, राइट। तो उसके लिए ये गगन सैटेलाइट जो होती है वो फिशरमैन को डायरेक्ट जो है वो इन्फॉर्मेशन देती है उनके मोबाइल फोन्स पे कि कहीं भी अगर कोई खतरा होता है तो उस चीज़ के लिए। और इवन इसके अंदर नौ रीजनल लैंग्वेजेस जो है वो हमें देखने को मिलती है जिस पर ये इन्फॉर्मेशन जो है वो देती है। और मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप करी है I N C O I S ने, जो कि डिकोड करती है और डिस्प्ले करती है इंफॉर्मेशन नौ रीजनल लैंग्वेज में। तो इस प्रकार से हमें देखने को मिलता है कि ओशन के अंदर फिशरमैन्स जो हैं, मतलब उनको, उनके लिए भी अगर कुछ खतरा होता है तो फिर इस प्रकार से सैटेलाइट के माध्यम से उनको इन्फॉर्म कर दिया जाता है, राइट। तो जेमिनी डिवाइस थोड़ा सा ध्यान में रखना। आरबीआई ने नई गाइडलाइंस रिलीज करी थी पेमेंट एग्रीगेटर्स के लिए। तो पेमेंट एग्रीगेटर्स पहले तो जानो कि ये क्या होता है। ये ऐसे प्लेयर होते हैं जो कि इंटीग्रेट करते हैं ई कॉमर्स कंपनीज के साथ और कनेक्ट करते हैं उनको बैंक्स के साथ, राइट। जैसे कि आप फ्लिपकार्ट पे, अमेजॉन पे वो करते हो, कुछ पे, वो खरीदते हो सामान, पेमेंट करते हो ऑनलाइन, तो यही है पेमेंट इंटीग्रेटर जो कि बीच में होते हैं। ये अपने ये बीच में रहकर मतलब ई कॉमर्स कंपनी को बैंक के साथ जो है वो कनेक्ट करते हैं, तो मध्यस्थता का काम करते हैं और उस, उसमें इनको कुछ जो है वो कमीशन वगैरह जो है वो मिल जाता है इस प्रकार से, राइट। तो ये चीज़ हम लोग को इस, इनकी देखने को मिलती है पेमेंट एग्रीगेटर्स की। तो इसमें बिल्डेक्स बहुत ही कॉमन सी चीज़ है, सीसी एवेन्यू, कभी आपने ऑनलाइन पेमेंट किया होगा तो ये सब नाम सुने होंगे आपने। फर्स्ट डेटा, बिल्डेक्स तो और सीसी एवेन्यू तो डेफिनेटली सभी ने सुना होगा। पेटीएम भी वहां पर रहता है, कैश फ्री भी है, रेजर पे भी है, राइट। तो इस प्रकार के पेमेंट गेटवे हमें देखने को मिलते हैं जो कि ई कॉमर्स कंपनी को अपनी सर्विसेज ऑफर करते हैं। तो देखो अगर आ जाए एग्जाम में, क्योंकि यही चीज पूछी जाएगी पेमेंट एग्रीगेटर्स कौन होते हैं, तो आप समझ गए कि कौन होते हैं, तो आप आंसर कर जाओगे, राइट। और capital requirements for payment aggregators has been reduced to 15 crore rupees at the time of application for licence. तो लाइसेंस लेने के लिए 15 करोड़ रुपए से घटा दिया गया है पेमेंट एग्रीगेटर्स की कैपिटल रिक्वायरमेंट को, और this needs to be increase to 25 crore within 3 years of operation. फिर इसको जो है वो बढ़ाकर 25 करोड़ इन लोग को करना है 3 साल के अपने ऑपरेशंस में। और existing non bank entities offering payment aggregators service shall apply for authorization on और बिफोर 30 जून 2021। तो आरबीआई ने ये बोला है कि जो जिन भी बैंक्स को नॉन बैंकिंग एंटिटीज जो है मतलब अभी जो मौजूद है और उन्हें अगर पेमेंट एग्रीगेटर्स बनना है तो अपनी एप्लीकेशन को 30 जून 2021 से पहले पहले जो है वो दे दो, राइट। और pure play payment gateway companies जो है ये सेपरेट कर दी जाएंगी एज एंटिटी के तौर पर, और उन्हें आइडेंटिफाई किया जाएगा टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर्स के तौर पर बैंक्स और नॉन बैंक्स के लिए, राइट। तो ये सब चीजें इतना आपको नहीं पढ़ना है, वो पेमेंट एग्रीगेटर्स के बारे में बस थोड़ा सा ध्यान में रखना।
बैक्यूरल्स, ये चीज पूछी जा सकती है, बैक्यूरल्स अभी टर्म न्यूज में था, ये क्या है गाइस? तो ऐसा ही यूनिट है ये, राइट, किस चीज के लिए? रेडियो एक्टिविटी जितनी भी होती है उसके अमाउंट को मेजर करने के लिए, तो उसके बैक्यूरल और बी क्यू इसका सिंबल है, हमें देखने को मिलता है। क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि रेडियो एक्टिविटी को मेजर करने के लिए, अ, जो है वो किसका इस्तेमाल किया जाता है, किस मेजरिंग यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है। तो बैक्यूरल आप ध्यान में रखना, न्यूज में था ये। एक बैक्यूरल जो होता है वो एक डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड हमें देखने को मिलता है। ओल्डर यूनिट जो होती है रेडियो एक्टिविटी की, ये क्यूरी होती है, तो ये वाली चीज भी आप ध्यान में रखना। इससे पहले जो क्यूरी का इस्तेमाल किया जाता था, क्यूरी जो है वो ओरिजिनली डिफाइन किया गया था, it is equivalent to the number of, equivalent to the number of disintegration that 1 gram of radium 226 will undergo 1 second, right. तो करंटली क्यूरी जो है वो उसे डिफाइन किया जाता है बैक्यूरल के तौर पर कि 1 क्यूरी जो है वो 3.7 इंटू 1010 डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड हमें देखने को मिलती है। आप तो बस ये बैक्यूरल ध्यान में रखो और क्यूरी ध्यान में रखो कि इन दोनों का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब कि मेजर करने के लिए रेडियो एक्टिविटी को, ठीक है। और आइबुप्रोफेन ये दवाई है जो कि इस्तेमाल की जाती है कोरोना वायरस के समय पर, बट इसका ज़्यादा उपयोग अननेसेसरीली किया जा रहा था, तो कहा गया कि जो भी पेशेंट्स जो कोविड नाइनटीन सिम्टम्स इनको है तो ड्रग इबुप्रोफेन को अवॉइड किया जाए, राइट, अनटिल अनलेस वो अगर डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब ना हो तो, तो, तो चलेगा, मतलब डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हो तो दे दिया है, पर अगर नहीं किया है तो फिर उसको अवॉइड करना है, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग हमें देखने को मिलता है जो कि केमिस्ट के पास इजीली अवेलेबल है और इसे बिना किसी डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के परचेज किया जा सकता है। ये नॉन स्टीरॉइड है, इसका इस्तेमाल जॉइंट पेन वगैरह के रिलीफ के लिए, migraine, fever, body ache, even pain जब भी मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान होता है तो उस समय भी दे दिया जाता है। इसका काम जो है वो पेन को, स्वेलिंग को, फीवर को रिड्यूस करने का है, राइट। और दूसरी anti steroid, anti sorry, non steroid anti inflammatory drug जो है वो है एस्पिरिन, कॉर्टिसोन, नेप्रोक्सिन और डीलोफेनाक, राइट। तो ये सब चीजें आपको थोड़ी सी बस पता होनी चाहिए। Real time train information system की यहाँ पर बात हो रही है, तो इसे इंस्टॉल किया गया है इंजन्स में, लोकोमोटिव्स में ट्रेन के, जिससे कि बेटर तरीके से ट्रेन के मूवमेंट को ट्रैक किया जा सके। तो ये चीज आप ध्यान में रखना। आरटीआईएस प्रोजेक्ट जो है, real time train information system project जो है, इसे एग्जीक्यूट किया जा रहा है centre for railway information system के द्वारा, सीआरआईएस के द्वारा, और इसरो के कोलैबोरेशन के साथ ये किया गया है। Centre for railway information system जो है गाइस, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने इसको सेटअप किया गया था एज अ सोसाइटी के तौर पर 1986 में। ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी विंग है इंडियन रेलवेज की, इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में मिल जाएगा। इसका काम क्या होता है, तो इंडियन रेलवेज के जैसे पैसेंजर टिकटिंग होती है, पैसेंजर की टिकट निकलवाना, राइट, फ्रेट ऑपरेशन मतलब मालगाड़ी वगैरह जो होती है उसके ऑपरेशन में इसका इस्तेमाल किया जा, जा, जाता है ट्रैक करने के पर्पस के लिए सामान वगैरह को।
ट्रेन डिस्पैचिंग, ट्रेन कब निकल रही है, कब आ रही है, और पूरा control, crew management, e procurement, हर चीज़ जो है वो इसके साथ जो है वो जुड़ी होती है, लेकिन लिंक होती है इस सिस्टम के साथ। और नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम जो है ना, एन टी ई एस, आप गए होगे कई बार ट्रेन को ट्रैक करने के लिए, ट्रेन का नाम डालते हो, कहाँ किस स्टेशन से निकली है ट्रेन वो डालते हो, तो सामने आपकी लाइव वो नहीं आ जाता लाइव ट्रेन का, वो कभी डालना एन टी ई एस गूगल पे, आपने यूज़ किया होगा वैसे हंड्रेड परसेंट है, आपने जब भी ट्रेन ट्रैवल को ट्रैक किया होगा तो एन टी ई एस का इस्तेमाल किया जाता है ज़्यादातर। तो इसे भी सी आर आई एस के द्वारा जो है वो डेवलप किया गया। तो याद रखना centre for railway information system है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर आती है ये, और इसका काम है कि जितने भी यानी कि ट्रेन की ट्रैकिंग, टिकट वगैरह को बनाना, तो ये सब जितनी भी आईटी से रिलेटेड चीज़ें होती है वो यही इसी का ही काम होता है, राइट। अब इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की यहाँ पर बात हो रही है तो इंडिया याद रखना कि तीसरी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे दुनिया भर में इलेक्ट्रिसिटी के मामले में, राइट। तो ये फैक्ट है, याद रखिएगा, हम पूरे दुनिया भर में तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी पावर को जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। लेटेस्ट वर्ल्ड एनर्जी स्टैटिस्टिक्स जो पब्लिश की गई है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा 2009 में, उसके थ्रू ये चीज़ बताई गई। और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये Paris based autonomous intergovernmental organisation है, जिसे organisation of economic cooperation development के फ्रेमवर्क के तहत 1974 में डेवलप किया गया था, स्टैब्लिश किया गया था। ग्रीन कोर रेटिंग सिस्टम की यहाँ पर बात हो रही है तो confederation of Indian industry CII के द्वारा इसे डेवलप किया गया है। Proactive voluntary action of Indian industry या private sector towards combating climate change के तौर पर इसे यूज किया जाता है। मतलब कि जो इंडस्ट्रीज हैं, इंडियन इंडस्ट्री है या इंडियन प्राइवेट सेक्टर है, वो खुद से अपनी मर्जी से क्या करते हैं, क्लाइमेट चेंज को कॉम्बैट करने के लिए, उसके इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए जो है वो, आ, वो करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं। और ग्रीन कोर रेटिंग जो है ये एक कंपनी का आकलन करती है, फर्म का आकलन करती है उसकी एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस पर, और उसको इस पर्टिकुलर चीज के साथ रख, देखकर रखती है कि जो हमारी ने, नेशन की जो प्रायोरिटीज है Environment को लेकर, जैसे कि energy efficiency, water conservation, renewable energy, waste management, तो इन सब चीजों पे उस कंपनी का क्या योगदान है, और उसके बाद फिर उस फर्म को, उस कंपनी को जो है वो रैंकिंग दे दी जाती है। तो ये चीज इस प्रकार की हमें देखने को मिलती है ग्रीन को रेटिंग सिस्टम के अंदर। तो ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखना। Micro small and medium enterprises की नई डेफिनेशन बहुत जल्दी आएगी, ऐसा जो है वो कहा गया था न्यूज के अंदर। तो गवर्नमेंट ने 39 सजेशन यूके सिन्हा कमेटी से एक्सेप्ट किए थे। तो क्वेश्चन अगर बन जाए कि यूके सिन्हा कमेटी जो है वो किससे एसोसिएटेड है, तो एमएसएमई सेक्टर से एसोसिएटेड है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। इसे आरबीआई ने अपॉइंट किया था, राइट। फंड ऑफ फंड्स जो है एमएसएमई सेक्टर के लिए सेटअप करने के पर्पस के लिए, और, और भी काफी सारी चीजें एमएसएमई से जुड़ी हुई जो है, तो उसके लिए इसे सेटअप किया गया था। तो यूके सिन्हा कमेटी ध्यान में रखना। कभी-कभी डायरेक्ट कमेटी के क्वेश्चन पूछते हैं कि ये कमेटी फलाना जो है वो किससे एसोसिएटेड है। और एमएसएमई सेक्टर जो है गाइस करंटली, ये फैक्ट थोड़ा सा मेंस के लिए आप याद रख सकते हो कि करंटली एमएसएमई सेक्टर जो है वो 24% हमारी जीडीपी की ग्रोथ का कंट्रीब्यूट करती है और 48% एक्सपोर्ट का हमें कंट्रीब्यूट करती है। और इनका एनुअल टर्नओवर 1 लाख करोड़ रुपए फाइनेंशियल ईयर 2020 में बताया गया था। तो ये चीज आप ध्यान में रखना, इसलिए कहा जाता है कि एमएसएमई सेक्टर जो है वो उसके पास बहुत ज्यादा पोटेंशियल है हमारी कंट्री की ग्रोथ के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो एमएसएमई सेक्टर से जुड़े हुए हैं मेजोरिटी।
लिडार, ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग इसका फुल फॉर्म है। फुल फॉर्म कभी कभी पूछ लिया जाता है। इसमें होता क्या है, मैं आपको आसान भाषा में समझाऊं तो ग्राउंड का सर्वे जो होता है, यानी कि ग्राउंड बेस्ड सर्वे जो होता है, जैसे ज़मीन पर कोई किसी चीज़ का सर्वे करना है तो एरोप्लेन पर ये डिवाइस लगा दी जाती है। ये डिवाइस क्या करती है, नीचे लाइट फेंकती है और लाइट फेंक कर वापस वो लाइट जो है वो डिवाइस पर रिफ्लेक्ट होती है। तो उससे क्या होता है, पता लग जाता है कि कौन सी कौन सी जगह पर कौन सी कौन सी चीज़ है। तो इस प्रकार से जो है वो सर्वे कर लिया जाता है। तो ये रिमोट सेंसिंग मेथड हमें देखने को मिलता है, लाइट का इसमें इस्तेमाल किया जाता है और ये पल्स लेजर के फॉर्म में लाइट हो जाती है, निकलती है डिवाइस से और फिर ये डिस्टेंस को मेजर करती है। जैसे कई बार आजकल तो ऐसी लेजर्स आ गई हैं, जैसे शायद आपने यूज़ भी करी होगी और काफ़ी सारे जो इंजीनियर्स हैं उसका उपयोग करते हैं। वो क्या करते हैं, लेज़र को उसमें दीवार पे करते हैं, या फिर अगर आपके पास एप्पल की कोई डिवाइस होगी तो एप्पल के अंदर भी वाला फीचर है। और आजकल तो कैमरे में भी वाले फीचर आ गए हैं कि जैसे कि आप अगर दीवार के सामने रखते हो, यानी कि अपने कैमरे को, फोटो को रखते हो, तो फिर वो बता देता है कि वो साइज जो है वो उसका कितना है। तो वो भी इसी प्रकार की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, राइट। बट यहाँ पर जो है वो लेजर लाइट जो है वो रिलीज होती है पल्स फॉर्म में, पल्स के फॉर्म में, राइट। और फिर वो इसी प्रकार से मेजर वगैरह करके बताती है कि कौन सी कौन सी चीज़, कौन से कौन से ऑब्जेक्ट कहाँ कहाँ पर है। तो ये ग्राउंड का सर्वे करने के पर्पज़ के लिए लिडार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। और रेलवेज जो है वो इसका इस्तेमाल कर रही थी, तो उसको लेकर भी न्यूज़ थी। मेरे ख्याल से ये जो न्यूज़ है वो उससे रिलेटेड नहीं है, बट हाँ रेलवेज को भी, रेलवेज ने भी इसका इस्तेमाल किया हुआ है लिडार का। पहली बार जो है इसका उपयोग स्पेसक्राफ्ट में किया गया था अपोलो 15 मिशन के दौरान 1971 में, जब एस्ट्रोनॉट ने जो है वो मून के सरफेस को मैप किया था। तो ये वाला पॉइंट भी आप थोड़ा ध्यान में रखना। लिडार सेंसर जो है गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है सेल्फ ड्राइविंग कार के लिए भी, क्योंकि अब ऑब्वियसली बात है अपने आप कार चलेगी तो वो लिडार, रेडार के, ये सॉरी लिडार के थ्रू ही जो है वो चेक कर पाएगी कि आसपास जो है वो उसके कौन से ऑब्जेक्ट है, राइट। तो ये चीज़ है। इससे जुड़े चैलेंजेस जो है वो क्या क्या है, तो it can measure the distance to surrounding objects up to five metres away. तो पाँच मीटर अवे तक के ही ऑब्जेक्ट्स के डिस्टेंस जो है वो ये वो कर सकती है, मैप कर सकती है। और जब भी, भी विजिबिलिटी अगर कम होगी, जैसे कि फॉग होगा, बारिश होगी, स्नो होगी, डस्टी वेदर होगा, तो फिर ये परफॉर्म नहीं कर पाएगी। इस लिडार जो है वो स्ट्रगल करती है ग्लास वॉल या फिर डोर को डिटेक्ट करने में भी। अगर ग्लास वॉल है तो उससे वो आर पार हो जाएगी लेजर, तो ऑब्वियसली बात है इससे दुर्घटना होने के भी चांसेस हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये वाली चीज़ है। सोनार, सोनार की बात करें, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग है ये, तो ये रिलाई करती है साउंड वेव्स के ऊपर ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करने के लिए, और यूजुअली इसका इस्तेमाल किया जाता है अंडर वाटर ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करने के लिए। कई बार काफी सारी मछलियों वगैरह को भी डिटेक्ट करने के लिए, डॉल्फिन्स वगैरह को भी डिटेक्ट करने के लिए सोनार जैसी टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। और रडार जो है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग हमें देखने को मिलती है। इसमें रेडियो वेव्स का उपयोग किया जाता है दूर दराज के डिस्टेंस को डिटरमाइन करने के लिए, चेक करने के लिए, मेजर करने के लिए। रेडियो वेव्स जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस पर काम बेटर तरीके से कर सकती है और इसका इस्तेमाल जो है वो डस्टी कंडीशन में भी आराम से किया जा सकता है।
अब टेक फॉर ट्राइबल प्रोग्राम है, ट्राइफेड के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। इस प्रोग्राम को, इस प्रोग्राम में हम लोग को क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं, तो 5 करोड़ ट्राइबल एंटरप्रेन्योर्स को ट्रांसफॉर्म करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव है और इसे micro small and medium enterprises ministry ने सपोर्ट किया है इस प्रोग्राम को। इसका एम ये है कैपेसिटी बिल्डिंग करना, बहुत सारे एंटरप्रेन्योरशिप स्किल जो है वो डेवलप करना ट्राइबल फॉरेस्ट, अ, प्रोड्यूस गैदरर्स में, मतलब कि जो फॉरेस्ट में रहकर फॉरेस्ट के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको गैदर करते हैं तो उनको एंटरप्रेन्योरशिप स्किल जो है वो प्रोवाइड कराना, डेवलप करना, और वो प्रधानमंत्री वनधन योजना के अंडर इनरोल हो जाए। और जो जिनको ट्रेन किया जाएगा तो उनके लिए 30 दिन का ये प्रोग्राम होने वाला है, 6 हफ्तों का, जिसमें 120 सेशन होंगे। तो ये सब पॉइंट्स वगैरह याद रखने की जरूरत नहीं, इतनी सी चीज जो मैंने आपको बताई वो थोड़ा ध्यान में रखना। इसके अंदर बहुत सारी स्किल्स उनके अंदर डेवलप की जाएगी, achievement, motivation, positive psychology, entrepreneurial competencies, identification of local available NTFP non timber forest products based business opportunities. तो इस प्रकार की चीज जो है वो उनको प्रोवाइड की जाएगी, इनके कोर्स करिकुलम में ये सब चीज शामिल है। हंटिंगटन डिजीज, हंटिंगटन डिजीज, तो इसकी यहां पर बात हो रही है। प्रोग्रेसिव जेनेटिक डिसऑर्डर है ये, जो कि अफेक्ट करता है ब्रेन को, याद रखना। हंटिंगटन डिजीज जो है वो किसको अफेक्ट करती है? ब्रेन को अफेक्ट करती है। इसमें इंसान के पास कंट्रोल नहीं होता उसके मूवमेंट का, राइट, बिल्कुल भी। जैसे होता है ना कि कोई सामने खड़ा फट से थप्पड़ मार दो, अरे यार मुझे ये बीमारी है, मेरे हाथ में कंट्रोल नहीं कर पाता, अपने आप हो जाता है। <laughs> इम्पेयर्ड बैलेंस जो होता है, कोऑर्डिनेशन यानी कि मूवमेंट का मतलब सही बैलेंस नहीं हो पाता, जैसे कि हाथ उठा रहे हो हाथ उठेगा ही नहीं, तो इस प्रकार की हालत हो जाती है लोगों में। कॉग्निटिव एबिलिटी कम होने लगती है, सोचने समझने की शक्ति जो है वो कम होने लगती है, तो ये सब चीज़ें। कॉन्सेंट्रेट करना डिफिकल्ट हो जाता है, मेमोरी लैप्स होती है, कई बार इंसान भूल जाता है बहुत सारी चीज़ें, गजनी हो जाता है, मूड स्विंग हो जाते हैं, पर्सनालिटी चेंजेस होने लगते हैं, इंसान डर जाता है कई बार, मतलब डर मतलब सामने वाला डर जाता है, तो ऐसी चीज़ें इसके अंदर होने लगती है। बट देखो यार, जिसको बीमारी है ऑब्वियस ही बात है कि वो वो ही समझ सकता है बीमारी के बारे में कि क्या-क्या चीज़ें लोगों को फेस करनी पड़ती है। तो ये सब चीज़ें हैं, इसके बारे में आप डिजीज़ का नाम याद रखो, किस क्या है ये डिजीज़, किस पर मतलब जेनेटिक डिजीज़ है ये तो आपने समझ लिया, और कहाँ पर इफेक्ट करती है तो वो बस आपको समझना है। और हंटिंगटन प्रोटीन एक हम लोग को देखने को मिलता है, तो साइंटिस्ट ने पाया है एक पैथोजेनिक प्रोटीन जिसका नाम है हंटिंगटन प्रोटीन, इसी के कारण जो है वो हमें देखने को मिलता है कि प्रोटीन का जो प्रोडक्शन है वो रिड्यूस हो जाता है। और टीम ऑफ साइंटिस्ट जो national centre for cell science Pune के हैं, इन्होंने ऑब्जर्व किया है कि पैथोजेनिक हंटिंगटन प्रोटीन जो है वो क्या करती है, ओवरऑल प्रोटीन का जो प्रोडक्शन होता है सेल के अंदर उसको डिक्रीज कर देती है, और इसी के कारण ये स्थिति जो है वो डेवलप होती है। तो ये वाली चीज इन्होंने समझाने की कोशिश करी है साइंटिस्ट रिसर्चर ने, जिसके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए। बाकी ये बीमारी के बारे में और बीमारी कहाँ पर इफेक्ट करती है बस वो चीज़ ध्यान में रखो। अब गाइस बात करेंगे इंडिया वी आई एक्स इंडेक्स के बारे में। तो ये एक बैरोमीटर है वोलेटिलिटी का। अब वोलेटिलिटी जो है गाइस ये हमें कब देखने को मिलती है, जब भी, भी कभी जो प्राइस जो है, कीमत जो है, उनमें चेंजेस आते हैं, उनके रेट और मैग्नीट्यूड में चेंजेस आते हैं प्राइजेस के, राइट। और वोलेटिलिटी इंडेक्स जो है ये एक प्रकार का मेजर हम लोग को देखने को मिलता है कि किस प्रकार से आने वाले समय पर इंडेक्सेस जो हैं, जैसे कि निफ्टी 50 हो गया, तो वो किस प्रकार से जो है वो उसमें चेंजेस आएंगे, वो बढ़ेंगे या फिर घटेंगे, तो इसके लिए ये चेक किया जाता है इंडिया, अ, वी आई एक्स इंडेक्स को। ये वाली चीज़ है। White flies resistant variety of cotton, national botanical research institute जो लखनऊ का है गाइस, तो वाइट फ्लाइज जो सफेद मक्खी जो है <clears throat> वो कॉटन के ऊपर, <clears throat> मतलब जैसे कि ये कॉटन के ऊपर जो मक्खी आती है और कॉटन को खराब कर देती है ना, तो ऐसा कॉटन बन गया है कि ये मक्खियां जो है वो कॉटन को खराब नहीं करेंगी। तो ये नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो लखनऊ है उसने ये वैरायटी जो है वो कॉटन की डेवलप करी है। और वाइट फ्लाइज के कारण कॉटन जो है वो बुरी तरह से कॉटन, कॉटन को नुकसान होता था, पूरी फसलें खराब हो जाती थी। 2/3 कॉटन जो है वो कॉटन क्रॉप्स 2015 में पंजाब के अंदर वाइट फ्लाइज के कारण जो है वो डिस्ट्रॉय हुए थे, खराब हो गए थे। वर्ल्ड स्पैरो डे की बात करें तो मार्च, अ, 20 को जो है वो मनाया जाता है और पहली बार 2010 में ये सेलिब्रेट किया गया था। साइंटिफिक नेम जो है उसका पैसर डोमेस्टिकस हम लोग को देखने को मिलता है स्पैरो का। और स्पैरो जो है वो लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में हमें देखने को मिलते हैं आईयूसीएन की रेड लिस्ट के। और स्टेट बर्ड है ये बिहार की और दिल्ली की, तो याद रखना बिहार और दिल्ली की स्टेट बर्ड जो है वो है स्पैरो। अब बात करते हैं हुब्बाली अंकोला रेलवे लाइन के बारे में। तो हुब्बाली अंकोला रेलवे लाइन जो है कर्नाटका सरकार ने इसके प्रपोजल को क्लियर कर दिया है और एक एक्सपर्ट क-, अ, कमेटी के अकॉर्डिंग 2 लाख से ज़्यादा पेड़ जो है वो इस रेलवे लाइन के लिए गिराए जा रहे थे, तो इसलिए ये टॉपिक हमें न्यूज़ में देखने को मिला था। तो ये चीज़ अभी आपके मेंस के लिए, अ, थोड़ी सी मतलब जानकारी हासिल करने के लिए थी, बाकी इसके लिए नहीं है ये। यहाँ पे बस ये चीज़ थोड़ी सी ध्यान में रखना, दंदेली फॉरेस्ट वगैरह अगर पूछ लिया जाए तो you should able to answer कि ये फॉरेस्ट जो है वो कर्नाटका के अंदर है। यहाँ पे 4 प्रकार की हॉर्नबिल्स हमें देखने को मिलती है, Malabar pied, Malabar grey, great pied और इंडियन ग्रे। अब इसके अलावा कैरिसा कोपिली एक नई प्लांट की प्रजाति है जो कि असम में पाई गई, कैरिसा कोपिली। तो क्वेश्चन आ जाए कि कैरिसा कोपिली क्या है, तो असम के अंदर एक नई प्लांट की स्पीसीज प्रजाति हमें देखने को मिलती है। सिंपल सी चीज, बस ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखो। और लार्जेस्ट साउथ बैंक ट्राइब्यूटरी जो है ब्रह्मपुत्रा की आसाम के अंदर, वो कोपिली नदी हम लोग को देखने को मिल रही है, जिसके नाम पर ये, अ, जो प्लांट के प्लांट का जो है वो नाम रखा गया है। इंटर स्टेट रिवर है जो कि मेघालय और आसाम के बीच में बहती है, कोपिली नदी। ठीक है, तो ये कोपिली नदी और कोपिली प्रजाति के नाम थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। आसाम के अंदर पाई गई ये नई प्रजाति हमें देखने को मिल रही है।
अब देखिए ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स, ये मेंस के लिए टॉपिक था। ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स वो जो नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम ये सब होते हैं ना, तो इसको लेकर ये प्लेटफॉर्म हमें देखने को मिला था। तो टेलीकॉम कंपनीज ने ओ टी टीज, जो प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर्स जो हैं उनको कहा था कि अपनी वीडियो क्वालिटी को जो है वो रिड्यूस करें, जिससे कि नेटवर्क के ऊपर लोड जो है वो कम हो सके। तो ये चीज़ हमें देखने को मिली थी क्योंकि नेटवर्क पर ओ टी टीज़ के कारण काफ़ी ज़्यादा लोड जो है वो होता जा रहा था। अब scheme for promotion of bulk drug parks, तो हमारी कंट्री के अंदर हमने बल्क ड्रग पार्क जो है वो बनाने के लिए एक स्कीम बनाई हुई है। अगले पाँच सालों में तीन हज़ार करोड़ रुपए इस पर हम लगा रहे हैं और बल्क ड्रग पार्क जो है वो हम लोग तैयार कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा, अ, जो, अ, मेडिसिन हैं, राइट, और मेडिसिनल प्रोडक्ट्स जो है, वैक्सीन्स वगैरह, ये सब हमारी कंट्री के अंदर हम बनाएं, तो उसके लिए हम ये पार्क जो है वो बना रहे हैं। तो ये वाली चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये स्कीम है, सिंपल सी चीज़ आप ध्यान में रखो। इंकासू कार्ड, इनकांसू कार्ड जो है ये चीज़ क्वेश्चन पूछी जा सकती है। इनकांसू, इनकांसू कार्ड जो है वो किससे रिलेटेड है? तो करूर व्यास बैंक जो है इसने लॉन्च किया है इनकासू, जो कि एक प्रीपेड कार्ड है और ये करूर तमिलनाडु के अंदर लॉन्च किया गया है कैश ट्रांजैक्शन को रिड्यूस करने के लिए। इनकासू का तमिल में मतलब होता है माई मनी, ठीक है, तो माई मनी कार्ड, इनकासू कार्ड। और नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर आधारित है। नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्या है? तो देखो जिस मशीन में हम लोग पीओएस मशीन होती है ना, जिसपे हम लोग, अ, कार्ड को स्वैप करते हैं, तो कार्ड को इसके पास ले जाया जाता है तो ऑटोमेटिकली पैसे कट जाते हैं, तो फिर वो ये नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी हमें देखने को मिलती है। तो ये टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। शॉर्ट रेंज वायरलेस कनेक्टिविटी, अ, ये टेक्नोलॉजी हमें देखने को मिलती है। मैग्नेटिक फील्ड का उपयोग ये करती है ट्रांजेक्शन करने के लिए, राइट, बिना टच किए, right, they are touch together और brought within a few centimetre of each other. तो कई बार टच मतलब वो जो मशीन होती है जैसे मैंने आपको बताया उसके पास बस ले जाओ, वायरलेस भी और हल्का सा भी टच भी अगर कर दोगे तो वो ट्रांजेक्शन हो जाता है, राइट। तो ये वाली चीज़ इसकी हमें देखने को मिलती है, मतलब स्वैप करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ता जा रहा है ना, अ, कि, अ, इसका, अ, जैसे आपको पता होगा कि इस प्रकार की जो मशीन्स होती हैं वो क्या करती हैं, ये ट्रेस कर लेती हैं पूरे डेटा को। तो काफ़ी, काफ़ी सारे लोग जो है फ्रॉड लोग इस प्रकार की, अ, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं जिसमें लोगों का कार्ड जो है वो पूरा ट्रेस हो जाता है। तो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये department of science and technology के अंडर आती है और इसने इनवाइट किया है टेक्नोलॉजी प्रपोजल्स कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए कि इनोवेटिव सोल्यूशंस सस्ते रेट में, यानी कि लो कॉस्ट मास्क आए और कॉस्ट इफेक्टिव स्कैनिंग डिवाइसेज आए, टेक्नोलॉजीज आए सैनिटेशन के लिए लार्ज एरियाज के, राइट, और कॉन्टैक्टलेस एंट्री के लिए कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो कि मतलब मार सके इसको, अ, मतलब कि ये जर्म्स वगैरह को मारने की टेक्नोलॉजी जो है वो लाई जा सके। तो इसके लिए उसने इनवाइट किया है proposals. But technology development board की बात करें क्योंकि इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसे एस्टैब्लिश किया गया है टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट 1995 के तहत।
इसका मेन एम ये है कि इंडिया के अंदर ही हम लोग जो है वो टेक्नोलॉजीज को डेवलप करें, इंपोर्टेड टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करें और यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर जो है जो है गाइस इन्वेस्टमेंट करे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ जाए। तो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड ने global innovation and technology alliance GITA को जो है वो स्टैब्लिश किया है। तो ये वाली चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। और गीता एक ज्वाइंट वेंचर है CII confederation of Indian industry और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड का, जिसमें 51% जो है वो सीआईआई के शेयर है और 49% टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड के शेयर हमें देखने को मिलते हैं। ये हेल्प करती है department of science and technology की कि इंडस्ट्रियल रिसर्च और डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए अलग-अलग कंट्रीज के अंदर बायलेटरल और मल्टीलेटरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी, अ, जो कॉपरेशन एग्रीमेंट्स होते हैं वो उसके तहत जो अलग-अलग कंट्री में हम लोग जो है वो करते हैं ना, मतलब कोलैबोरेशन करते हैं दूसरी कंट्रीज के साथ, दूसरी कंट्री में मौजूद कंपनी के साथ, तो उसमें असिस्ट करने का काम होता है इस गीता का, राइट। अब modified electronics manufacturing cluster scheme की यहाँ पर बात हो रही है। ये स्कीम प्रोवाइड कराती है कि हम लोग वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप करें हमारी कंट्री के अंदर, और साथ ही साथ कॉमन फैसिलिटीज होनी चाहिए, एमिनिटीज होनी चाहिए, और ये इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स के थ्रू हम लोग कर सकें। और इसके अंदर हमें देखने को मिलता है कि, अ, सेटअप किए जा रहे हैं दोनों ही इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स और कॉमन फैसिलिटी सेंटर्स वगैरह। देखो कुल मिलाकर हम लोग जो है वो यहाँ पर प्लग और प्ले फैसिलिटी के ऊपर काम कर रहे हैं। हम लोग एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना चाह रहे हैं कि सिंपली बस वहां पर कंपनी आए, कंपनी आकर बस अपना काम शुरू कर दे, उसको कुछ और चीज अलग से लगवाने की जरूरत ना पड़े। कंपनी के लिए या इंडस्ट्री के लिए जो भी मशीनरी की आवश्यकता है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी की आवश्यकता है, सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल करवाई जाए। तो उसको लेकर ये हम लोग को स्कीम देखने को मिल रही है। अब देखिए आईसीएमआर ने रिकमेंड किया है कि हाइड्रोक्लोरोक्वीन का उपयोग किया जाए कोरोना वायरस के पेशेंट्स में। तो ये नेशनल टास्क फोर्स जो कोविड नाइनटीन की है, जिसे Indian council of medical research के द्वारा बनाई गई है, तो इसने बोला है कि हाइड्रोक्लोरोक्वीन का उपयोग जो है वो किया जाए। हाइड्रोक्लोरोक्वीन जो है गाइस, इससे कंफ्यूज नहीं होना है कि ये कोई anti, anti malaria drug chloroquine नहीं है, ये एक ओरल ड्रग है, मुंह से दी, दी जाने वाली दवाई, हम लोग को गोली के फॉर्म में दी जाने वाली दवाई है, जो कि ऑटो इम्यून डिजीज को जो है वो ट्रीट कर सकती है, जैसे कि rheumatoid arthritis. Auto immune disease जो होती है वो बॉडी के इम्यून सिस्टम को अटैक करते हैं, यानी कि अपनी खुद की, जैसे कि मैं हूं, मुझे खुद एक ऑटो इम्यून डिजीज है, तो इस डिजीज में होता क्या है कि बॉडी के खुद का इम्यून सिस्टम बॉडी को ही अटैक करता है। जैसे हम बोलते हैं ना कि हमारा इम्यून सिस्टम फॉरेन ऑब्जेक्ट्स को अटैक करता है, ऐसा नहीं है, बॉडी का इम्यून सिस्टम खुद ही बॉडी की बैंड में जाता रहता है, तो वो होती है auto immune disease. Rheumatoid arthritis एक, अ, क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर है जो कि काफी सारे जॉइंट्स को, और मुझे खुद रूमेटॉइड अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, तो जिसमें स्पाइन में बहुत पेन हुआ करता था, बट आप लोगों ने इतनी दुआ करी कि अब मेरा पेन जो है वो ठीक हो गया, मैं रिकवर हो गया एटलीस्ट पेन से। और हाइड्रोक्लोरोक्वीन जो है बताया जा रहा है कि कुछ स्टडीज के थ्रू कि कोविड नाइनटीन में जो है वो मददकारी है। ये सिंपल सी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और क्लिनिकल ट्रायल्स जो है वो उसके चाइना में भी चल रहे हैं कि क्या ये दवाई जो है वो ट्रीट कर सकती है कोरोना वायरस को, तो ये वाली चीज़ थी।
अब एंसोमनिया और एग्यूसिया ये पॉसिबल साइन है कोविड नाइनटीन के, तो ये वाली चीज आई थी, तो इसमें भी आपके लिए PRELIMS के लिए काम की बात नहीं है, right. National centre for disease control, ये थोड़ा सा काम का है, इसको ध्यान में रखना है। तो national centre for disease control जो है वो एक इंस्टीट्यूट है जो कि directorate general of health service, और ये आती है ministry of health, health and family welfare के अंडर। इसे पहले national institute of communicable disease के नाम से जाना जाता है। ये इंस्टीट्यूट जो है वो रिसर्च करती है और काफ़ी सारे, अ, एरियाज में और लेबोरेटरीज वगैरह जो भी डील कर रही होती हैं अलग-अलग कम्युनिकेबल डिजीजेस के साथ, तो उनके साथ मिलकर ये जो है वो रिसर्च वगैरह कंडक्ट करने का काम होता है। इसका मेन फोकस है कि डिजीज को कंट्रोल करना। हंता वायरस, ये चीज़ पूछी जा सकती है आपसे, हंता वायरस, तो ये चाइना के अंदर एक और वायरस जो है वो पाया गया यूनान प्रोविंस में, हंता वायरस। ये बेसिकली, अ, रोडेंट जो है, मेनली रोडेंट जो होते हैं ना चूहे, तो उनके थ्रू जो है फैलने वाला वायरस है और ह्यूमन टू ह्यूमन इसका ट्रांसमिशन होगा कि नहीं होगा तो इसके बारे में क्लियर जानकारी नहीं थी। अब देखिए पुणे के अंदर है माई लैब डिस्कवरी सोल्यूशन, तो इसने बताया जा रहा है कि एक टेस्ट किट जो है वो कोविड नाइनटीन की डेवलप करी है और ये जर्मनी की एल्टोना डायग्नोस्टिक्स के साथ मिलकर जो है वो करी और आईसीएमआर ने इसको अप्रूव कर दिया था इनकी टेस्ट किट को, इसलिए ये टॉपिक न्यूज में था। तो सिंपल सी चीज ये ध्यान में रखो। ब्लैक कार्बन का जो लेवल है वो हिमालयन ग्लेशियर के पास जो है वो बढ़ता जा रहा है। Black carbon, black carbon concentration जो है वो गंगोत्री ग्लेशियर के पास 400 गुना ज्यादा जो है वो गर्मियों के समय पे बढ़ गया है बिकॉज ऑफ फॉरेस्ट फायर और स्टबल बर्निंग। तो इसको लेकर एक रिपोर्ट जो है वो सामने आई थी। अब यहाँ पर आपको ब्लैक कार्बन के बारे में थोड़ा सा जानना है कि हम लोग बोलते हैं ना कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन होता है, सी ओ टू जो निकल रहा है, उसके बाद अगर किसी दूसरी चीज का अगर सबसे ज्यादा एमिशन हो रहा है क्लाइमेट चेंज में, जो दूसरी चीज कंट्रीब्यूट कर रही है सबसे ज्यादा वो है बीसी, ब्लैक कार्बन। तो कार्बन डाइऑक्साइड के बाद ब्लैक कार्बन सेकंड मोस्ट ऐसी, ऐसी चीज हमें देखने को मिल रही है जो कि क्लाइमेट चेंज में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है। बट आपको बता दें गाइस कि ये जैसे कार्बन डाइऑक्साइड बहुत लंबे समय तक एटमॉस्फेयर में रहता है, ब्लैक कार्बन नहीं रहता। ब्लैक कार्बन की लाइफ जो होती है वो छोटी होती है, मतलब मान के चलो कि एक हफ्ते से, मतलब एक दिन से एक हफ्ते के आसपास में ये ब्लैक कार्बन खत्म हो जाता है, राइट। तो इसका मतलब ये है कि अगर सही तरीके से चीजों को मैनेज करेंगे तो ब्लैक कार्बन को कंट्रोल किया जा सकता है, राइट। बट ये होते बहुत खतरनाक है। ये क्या करते हैं कि ब्लैक कार्बन ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं सोलर एनर्जी को और एटमॉस्फेयर को लंबे समय तक जो है वो गर्म करके रखते हैं। और अगर ये जैसे कि धरती पर गिर जाए प्रेसिपिटेशन के थ्रू, एसिड रेन के थ्रू, राइट, धरती पर गिर जाए तो इवन हमें देखने को मिलता है कि स्नो के सरफेस को भी डार्क कर देते हैं, स्नो और आइस के सरफेस को डार्क कर देते हैं, और उनकी जो एबिलिटी है अल्बीडो की, मतलब कि रिफ्लेक्टिंग पावर जो होती है उनके सरफेस की, तो उसको जो है ये खराब कर देते हैं, जिसके कारण हमें देखने को मिलता है कि काफी ज्यादा ये हीट जो है वो अपने पास, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि ये सोलर एनर्जी जो है वो, वो कर लेते हैं, इसके अंदर स्टोर कर लेते हैं। हम इतना हीट जब स्टोर करेंगे तो आसपास के टेम्परेचर को तो ऑटोमेटिकली हमें देखने को मिलेगा कि ये गर्म कर ही देंगे। तो ब्लैक कार्बन के बारे में ये फैक्ट बस थोड़ा सा ध्यान में रखो कि आफ्टर, अ, कार्बन डाइऑक्साइड जो दूसरा ऐसा, ऐसी चीज है जो कि क्लाइमेट चेंज में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है तो वो है black carbon. But black carbon ज्यादा दिनों के लिए नहीं एग्जिस्ट करता है। मीडियन इंक्यूबेशन पीरियड, ये क्या होता है गाइस? तो कोरोना वायरस के साइंटिस्ट थे, यानी कि जो स्टडी कर रहे थे, तो उन्होंने एस्टिमेट लगाया कि चौदह दिन का इसका पीरियड हम लोग को देखने को मिलता है जिस समय इसका जो इन्फेक्शन जो होता है वो सामने आ जाता है। तो इसी चीज को मीडियन इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं, मतलब कि वो वाला पीरियड ना कि जिस समय एक इंडिविजुअल को कोरोना वायरस हुआ होता है तो वो उभर कर सामने आ जाता है, राइट। ऑल्सो रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है कि मीडियन इंक्यूबेशन पीरियड जो कोविड नाइनटीन का है वो जस्ट पांच दिन से ऊपर का है और 97.5% लोग जिन जिनमें सिम्टम्स डेवलप हुए हैं वो मात्र मान के चलो कि 11.5 डेज में जो है वो आ गए हैं सिम्टम्स, जो होता था ना, और यही एक वजह थी जिसके कारण से जो है वो ये डिजीज जो है वो फैलती है। तो इसके बारे में तो अच्छे से आपको पता होना चाहिए मीडियन इंक्यूबेशन पीरियड होता गया। तो सिंपल और आसान भाषा में जैसे कि एक व्यक्ति इन्फेक्ट हुआ, ठीक है, अब इन्फेक्ट होने के बाद उसको पता नहीं लगा कि वो इन्फेक्ट हो गया है, बट जितने टाइम के बाद पता लगता है, जैसे कि कई कुछ कुछ मतलब स्टडी है कि पांच दिन में पता लग जाता है, इन्फेक्शन सामने आ जाते हैं, बट एक्चुअल जो स्टडी सामने आई वो साढ़े ग्यारह दिन, 11.5 डेज, कि 11.5 डेज में क्लियर हो जाता है कि सामने वाले व्यक्ति जो है उसको कोरोना वायरस हो गया, क्योंकि इन्फेक्शन इन्फेक्शन और सिम्टम्स वगैरह जो है वो उभर कर बाहर आ जाते हैं, सामने आ जाते हैं। तो देखो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 फिर से ये न्यूज में आ गया, इसके बारे में भी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने चर्चा करी थी। अब देखिए रिकैपिटलाइजेशन प्लान जो है वो हम लोग को रीजनल रूरल बैंक्स के लिए देखने को मिल रहा है, जिसे अप्रूव कर दिया गया है। 1304 करोड़ रुपए का रिकैपिटलाइजेशन प्लान जो है वो रीजनल रूरल बैंक्स के लिए, आरआरबी के लिए जो है वो अप्रूव कर दिया गया है। ये बेसिकली उनके capital to risk asset weighted assets ratio को इंप्रूव करेगा, capital to risk weighted assets ratio को। तो क्वेश्चन यहां से बनेगा कि ये होते क्या है, capital to risk asset weighted ratio. तो देखो the capital needed for a bank, एक बैंक को जिन कैपिटल की आवश्यकता होती है, ठीक है, measured in terms of assets mostly disbursed by bank, और जो लोन्स होते हैं जो बैंक डिसबर्स करती है, तो उस इसके जो रेशियो होता है वो ये वाला हमें देखने को मिलता है कि कैपिटल कितना चाहिए और कितना वो डिसबर्स कर रही है, तो उसको हम लोग बोलते हैं। और जैसे ही ज्यादा हम लोग को एसेट्स देखने को मिलेंगे, बैंक के पास कैपिटल भी ज्यादा होगा, यानी कि जितने उसके पास कोलेटरल्स आए हैं तो उसका मतलब बैंक्स के पास भी एसेट जो है वो ज्यादा रहेगा। रीजनल रूरल बैंक की बात करें तो इंडियन शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, सरकारी बैंक मतलब ये रीजनल लेवल पर हमारी कंट्री की अलग अलग स्टेट्स पर जो है वो ऑपरेट कर रहे होते हैं। एंड इन्हें क्रिएट किया गया है प्राइमरली गांव क्षेत्र के एरियाज को सर्व करने के लिए कि वहां पर बेसिक बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज अवेलेबल रहे। अब लेगेसी वेस्ट की बात करें, इस लेगेसी वेस्ट मतलब कि सदियों से चला हुआ आ रहा, कालो काल से चला हुआ आ रहा कचरा वेस्ट, तो वेस्ट जो कि कलेक्ट किए जाते हैं और छोड़ दिए जाते हैं कहीं पर किसी बंजर जमीन पर सालों सालों के लिए, राइट, तो उसको हम लोग बोलते हैं लेगेसी वेस्ट। और रिसेंटली एनजीटी ने डायरेक्शन दिया है एक कमेटी को कि बताएं वो कि ये ये वाले जो वेस्ट है, क्योंकि दिल्ली के बाहर आप देखेंगे जाकर, इसके एग्जांपल मैं कई बार दे चुका हूँ कि जब मैं मनाली की ट्रिप पे जा रहा था तो चंडीगढ़ के रूट में जैसे ही मैं मैंने दिल्ली से बाहर निकला था तो चंडीगढ़ का रूट जैसे ही पकड़ रहा था मैं हाईवे, तो बहुत बड़ा सा एक पहाड़ देखा था, और वो जो पहाड़ जो था पास जाके देखा तो वो कचरे का ढेर था। तो इसी चीज की स्टडी करने के लिए कमेटी बनाई है और ये कमेटी जो है वो स्टडी करेगी कि ये जो लेगेसी वेस्ट है वो किस प्रकार से जो है वो पोल्यूशन क्रिएट कर रहा है। तो लेगेसी वेस्ट का आपको बस मीनिंग पता होना चाहिए कि ये होते क्या है। मैक्स 4028 वीट वैरायटी की यहाँ पर बात हो रही है, तो साइंटिस्ट जो अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे के हैं उन्होंने डेवलप किया है bio fortified durum wheat variety Max 4048। जहां पर भी आप फोर्टिफाइड या बायो फोर्टिफाइड सुने आपके दिमाग में समझ में आ जाए, मतलब आपका दिमाग तुरंत क्लिक करना चाहिए उस चीज पर कि फोर्टिफाइड जो भी क्रॉप्स होते हैं इसका मतलब उसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स मिलाए गए होते हैं। तो ए आर आई पुणे जो है वो ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, department of science and technology की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है। और बायोफोर्टिफिकेशन क्या है, तो एक ऐसी प्रोसेस हमें देखने को मिलती है जिसमें न्यूट्रिएंट जो है वो मिलाया जाता है क्रॉप्स के अंदर कन्वेंशनल प्लांट्स ब्रीडिंग के थ्रू और जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू। तो ये वाली चीज इसकी हमें देखने को मिलती है। डुरम क्या है, डुरम तो ये एक काइंड है हार्ड वीट का जो कि उगती है एरिड क्षेत्र पे, मतलब ड्राई क्षेत्रों पे जो उगती है जहां पर पानी की कमी हम लोग को देखने को मिलती है। और सेमोलिना, सेमोलिनिया, सेमोलिना वहां पर लगाया जाता है और पास्ता बनाने के पर्पस के लिए जो है वो इसका इस्तेमाल किया जाता है। डुरम वीट जो है या फिर ट्रिटिकम तुर्गिडम इसे कहते हैं, सेकंड मोस्ट कल्टीवेटेड प्रजाति है ये वीट की आफ्टर ब्रेड वीट। ब्रेड बनाने के लिए जो वीट का उपयोग किया जाता है उसके बाद दूसरे नंबर पर पास्ता बनाने वाले वीट की ये वैरायटी हमें देखने को मिलती है, राइट। तो ये वाली चीज़ है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ह्यूमनॉइड रोबोट इसको टेस्ट कर लिया गया है और ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो जयपुर में है वहां पर ये रोबोट्स लगाए जा रहे हैं, इसका इस्तेमाल किया जाएगा। जो भी इन्फेक्टेड पेशेंट्स हैं तो ये रोबोट जाकर उनको दवाई वगैरह देगा, उनका देखभाल करेगा, राइट। तो ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है। बैटरी ऑपरेटेड रोबोट है ये, 4 से 5 सालों का इसका लाइफ हम लोग को देखने को मिल रही है, लाइफ स्पैन, राइट। तो ये वाली चीज़ है और पहली बार इसे जयपुर की कंपनी क्लब फर्स्ट के द्वारा डेवलप किया गया। साउथ कोरियन मॉडल, तो ये वाला चीज ध्यान में रखना, ये डेफिनेटली पूछा जा सकता है। ट्रेस टेस्ट ट्रीट, तो ये थ्री टी हमें देखने को मिल रहा है, साउथ कोरियन मॉडल है, याद रखना। ये कोविड नाइनटीन के स्प्रेड को जो है वो कंट्रोल करने के पर्पस के लिए बनाया गया है। ट्रेस मतलब पहले ट्रेस करो, फिर टेस्ट करो, फिर इलाज करो, ट्रीट करो। तो ये सिंपल सी चीज बस आप ध्यान में रखना कि कोरोना वायरस के पेशेंट्स के लिए उसको कंट्रोल करने के लिए कोरिया का ये मेथड हम लोग को थ्री टी का देखने को मिल रहा है। अब कुछ उपाय की बात की जा रही है कि लिए गए हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, जैसे कि इसकी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई कि आज की डेट में लॉकडाउन के चलते, मतलब मार्च 2020 में लॉकडाउन के चलते जो इकोनॉमिक इंपैक्ट आया है तो उसको कैसे डील करेंगे, तो उसको लेकर हमें देखने को मिला। तो इसने अलाउ किया इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट ईएमआई जो है वो 3 महीनों की पोस्टपोन कर दी जाएगी। तो ये वाली चीज़ उन्होंने बोली कि जिन लोग को ईएमआई भरनी है वो 3 महीने के बाद जो है वो भरना शुरू करें, मतलब कि उनको ये मिल जाएगा, राहत जो है वो मिल जाएगी।
Non payment will not lead to non performing asset, मतलब कि नॉन पेमेंट अगर कोई व्यक्ति अपनी ईएमआई नहीं भर रहा है तो बैंक के लिए वो एनपीए नहीं होगा, जैसे कि बैंक की भी बैलेंस शीट जो होगी वो अच्छी क्लीन रहेगी। रेपो रेट को 75 बेसिक पॉइंट से रिड्यूस करके 4.4% कर दिया गया कि जिससे कि बैंक को तुरंत जो है वो अगर लोन की आवश्यकता पड़े दो हफ्तों के लिए, क्योंकि हमने बात करी थी ना रेपो रेट शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, तो वो तुरंत जो है वो दो हफ्तों के लिए अगर बैंक को आवश्यकता पड़े लोन्स की तो वो ले सकें। और रिवर्स रेपो रेट जो है इसे 90 बेसिस पॉइंट से जो है वो कट करके 4% कर दिया गया। तो ये चीज़ हमें देखने को मिली, राइट। तो ये सब चीज़ें हैं। और फाइट कोरोना आइडियाथॉन, तो दो दिन का ऑनलाइन इवेंट था ये, ये चीज़ आपसे नहीं पूछी जाएगी। और ऑसिफिकेशन टेस्ट, ऑसिफिकेशन टेस्ट ये प्राइमरी टेस्ट हमें देखने को मिल रही है एज निर्धारित करने की। टेस्ट जो है वो सिर्फ बताती है कि एस्टिमेटेड एज जो है वो क्या है, एक व्यक्ति की एग्जैक्ट एज नहीं बताती। तो ये डायरेक्ट चीज ये पूछी जाएगी, ऑसिफिकेशन टेस्ट अभी न्यूज में था, ये क्या बताता है, तो एक व्यक्ति की एज क्या है उसके बारे में जो है ये बताता है, राइट। और state of Madhya Pradesh versus Anoop Singh का एक मामला हमें देखने को मिला था जिसमें बताया गया कि ऑसिफिकेशन टेस्ट जो है ये सोल क्राइटेरिया जो है वो इकलौता क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए एज बताने का, राइट। तो ये चीज़ हमें इसकी देखने को मिली, मिली है, राइट। ऑसिफिकेशन टेस्ट बस आप थोड़ा सा ध्यान में रखो, जैसे कि नारकोटिक्स टेस्ट होते हैं तो वैसे ही ऑसिफिकेशन टेस्ट एज को निर्धारित करने का हमें टेस्ट देखने को मिलता है। अब देखो जानते हैं prime minister national relief fund के बारे में। तो उन्नीस सौ सैंतालीस के समय पर जब पार्टीशन हुआ था, इंडिया पाकिस्तान दो कंट्री जब बनी थी, तब आपने गदर एक प्रेम कथा पिक्चर देखी होगी तो आपको पता है कि किस प्रकार से दंगेबाजी हुई थी, मास वायलेंस हमें देखने को मिला था, लोग, लोग मारे गए थे, लड़ाई झगड़े हो रहे थे, दंगे हो रहे थे। तो उस समय जवाहरलाल नेहरू ने एक फंड क्रिएट किया और ये फंड जो था पब्लिक मनी का था। 1948 में उन्होंने फंड क्रिएट कर दिया, मतलब इस फंड में सिर्फ और सिर्फ पब्लिक जो है वो पैसा लगाएगी, पब्लिक जो है वो डोनेट करेगी, इसमें किसी प्रकार से सरकार की तरफ से कोई भी बजटरी एलोकेशन नहीं था, सिर्फ पब्लिक का पैसा था ये इस फंड के अंदर टोटल। वैसे तो सरकार के पास भी पैसा होता है, वो टैक्स पेयर का ही होता है, बट यहाँ पर वॉलंटरी डोनेशन के थ्रू पैसा जो है वो कलेक्ट किया गया कि जितने लोग भी जो है जो डिस्प्लेस हुए हैं, मतलब कि जिन्होंने अपने घर वगैरह को खोया है और फिर वो जो परेशान हुए हैं, तो उनको इस फंड से जो है वो मदद मिल सके। तो initially prime minister national relief fund जो बनाया गया था उसका उद्देश्य जो था वो यही था। Disbursement, disbursement are made with the approval of prime minister. तो इस, इस फंड से पैसा जो निकाला जाता है वो प्राइम मिनिस्टर के अप्रूवल के थ्रू निकाला जाता है। और ये जो रिलीफ फंड है prime minister national relief fund, it is not constituted by parliament, parliament के द्वारा इसे नहीं बनाया गया था। फंड जो है वो एक ट्रस्ट के तौर पर हमें देखने को मिलता है इनकम टैक्स एक्ट के अंदर, और इसे प्राइम मिनिस्टर या फिर मल्टीपल डेलीगेट्स जो होते हैं नेशनल कॉजेस के लिए वो मैनेज करते हैं। और prime minister national relief fund जो है उसमें हमें देखने को मिलता है कि एग्जेम्प्ट कर दिया गया है इनकम टैक्स से, यानी कि जो भी व्यक्ति इस फंड के लिए पैसा डोनेट करता है तो उसके ऊपर उसका इनकम टैक्स जो है वो नहीं लगेगा, यानी कि डिडक्शन हो जाएगा। और इस फंड के अंदर चेयरमैन जो होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं और ऑफिसर्स और स्टाफ भी जो है वो असिस्ट करता है। और <clears throat> कंट्रीब्यूशन जो होता है वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए भी क्वालिफाई हो जाता है। आपको कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में मैंने बताया था कि किस प्रकार से कंपनी जो है वो सी एस आर के माध्यम से हमें देखने को मिलता है कि पैसा जो है वो लगाती हैं और वो सोसाइटी के लिए जो है वो कुछ करती है, तो वो भी इसमें जो है वो कंट्रीब्यूट होगा। तो चलो क्लैप्स करो कि हमने जो है वो मार्च 2020 का फाइनली REVISION जो है वो कंप्लीट कर लिया है। अब नेक्स्ट क्लास में अप्रैल 2020 के REVISION को शुरू करेंगे और इसका एक कंपाइलेशन वीडियो मैं जल्दी ले आऊंगा। अगेन रिपीट करता हूँ, पहला, पहले, पहले वाला जो वीडियो मैंने आपको दिया था REVISION का, तो वो तो उसकी फाइल तो करप्ट हो गई है, वो एक बड़ी दिक्कत आ गई है, तो उसको तो अब फिर से मैं नहीं क्रिएट करूंगा। जिन लोगों ने बना मतलब पढ़ी, पढ़ा था साथ ही साथ, तो उनको इसमें बेनिफिट हो गया है। तो इसलिए कहता हूँ कि रेगुलर जैसे मैं बोलूँ उसके अकॉर्डिंग पढ़ लिया करो, कभी कभी देखो नुकसान हो जाता है, क्योंकि डिजिटल चीज़ें क्या कर सकता है, उसमें मेरे हाथ में भी कोई कंट्रोल नहीं है। ठीक है, तो चलो फिर अब मिलेंगे हम लोग कल, तब तक के लिए बाय बाय, टेक, टेक केयर। कल मतलब नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead.